हेए अब्रिवन विल्कम बैक टोटर 24-7 स्कूल मैं ओँ शिप्रातिवारी बहुत-बहुत स्वागत हैं और यहां पर आप अपनी बाली जी को चुस्त दुरुस्त तंदुरुस्त बना सकते हैं और लाइफ में बहुत कछा कुछ कर सकते हैं मेरे प्यारे बच्चो आज की कहा पर पढ़ने हैं और दोनों चैप्टर आपके टर्मट्व में आने तो आज हम शुरू कर रहें चैप्टर से जो कि प्रिंसिपल और प्रॉसेस ऐस क्या प्रिंसिपल होना चाहिए क्या उब्जेक्टिव है वह आज इस वन्षॉट वीडियो में हम जानने वाले हैं मेरे प्या यह वन शॉट वीडियो आपके लिए राम बार्ण साबित हो सकता है तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के आज का वीडियो वन शॉट वीडियो बनाने से पहले disclaimer मैं आपको देदू वन शॉट वीडियो का objective यह होता है कि हम किसी भी चीज़ को सारी चीज़ों को एक बार में एक साथ पड़े कोशिश करूंगे कि आपकी एंसी एक्स्प्रेंट करूं कि किसी न किया ना हो पर यह उम्मीद कर रही हूं कि यह वीडियो आपने यह चाप्टर बढ़िया तरीके से पढ़ा होगा मेरे प्यारे लल्ला और अगर नहीं पढ़ ना ही मैं शुरू कर रही हूं बिना किसी दे रही के चलो बच्चो हमको यह समझना है कि वह बिल्कुल भी बहुत जादा थेओरी में जाऊंगी मैं धड़ा-धड़ा-धर धड़ा-धर गश्प्र को एक्स्प्लें करते जा रही हूं हाँ और उमीद करी हूं कि हर बच्चा अपनी NCRT लेकर बैठा होगा जो बच्चा NCRT लेकर बैठा होगा definitely उसको ये chapter समझ में आएगा class 12 में ये one of the best chapters है आपको लगता है कि आपको समझ में आता पर आज के बाद वो भी लगना बंदो जाएगा इसका एक टॉपिक दीटेल यूट्यूब में आप डालो शिपरा मैं डालो आपको टॉपिक मिलेगा आप जाके पढ़ो और इंज्वाइ करो सो बाय टेक्नोलिजी है क्या ये समझते हैं basically हमको अपनी बाली जी को टेक्नोलिजी से मिक्स करना है और हमें कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स बनाने हैं जो यूमन वेलफेर के लिए काम आते हैं ठीक है तो आप डेफिनेशन लिखते जाना ये टेलीग्राम में भी आपको मिल जाएगा नोट्स तो टेंशन नहीं लेना पर मैं यह चाहती हूं किया आप इसके नोट्स या तो आप अपने कॉपी में इसके नोट्स बनाईए ठीक है इस टेक्नोलजी में हम करते हैं कि आपके माइक्रोब्स या उनके किसी प्रॉड़क को इस्तमाल करके हम कुछ ऐसी चीज़े बना देते हैं जो कि humans के लिए बहुत अच्छी होते जैसे के enzymes, hormones, proteins, genes ठीक है यह सारी चीज़े हम बना देते हैं जो कि human के लिए काफी useful होती है So by the use of microbes or by their products we are going to make और we are continuously making some proteins, some enzymes, some genes जो कि human welfare के लिए शांदार, जबर ज़स, जिन्दाबाद हो सकते हैं Suppose that, if we are making the insulin gene बेटा, तो insulin gene भी क्या है बताओ Insulin gene भी तो एक product ही है जो कि हम biotechnology, genetic engineering से बना सकते हैं अब बचो यह तो neat में नहीं पूछा जाता, पर आपके term 2 के लिए it is very very important Term 2 के लिए it is very very important European Federation of Biotechnology क्या definition देती है यह term 2 में आपको याद रखना है It is a integration of natural science and organism cells parts thereof and molecular analogs for the product and services हम natural sciences का और organisms का, cells का, उनके parts का, उनके molecular analogs का अब आपके मन में सवाल होगा, मैंड़ में molecular analogs क्या होता है किसी भी natural चीज का synthetic version अगर आप इस्तमाल कर रहे हैं किसी भी natural चीज का अगर आप synthetic version यूज कर रहे हैं इन सब का इस्तमाल करके अगर आप कोई product बना रहे हैं, कोई services दे रहे हैं humans को तो यह है आपकी bio technology So it is the integration of the natural science, organism, cells, their parts and the molecular analogs for the products and the services This is the very important federation of bio technology, European federation of bio technology की यह definition आपके लिए बहुत important है तो basically suppose that कि भटूरा, छोले भटूरे खाते हैं न, तो छोले भटूरे पर जो भटूरा होता है हम उसमें क्या कर रहे है, basically उसमें bio technology है भाई यह वो yeast होता है, तो yeast ferment कर देता है, तो भटूरा फूल जाता है, केक का डो फूल जाता है, जिसे केक spongy, भटूरा spongy बनता है कोई product बना रहे हैं, जो की बहुत useful है, human welfare के लिए, तो यह है definition आपकी European Federation की bio technology के लिए, clear है, ठीक है, चले, अब बिल्कुल भी घबराने की जरुवत नहीं है, bio technology किन किन चीज़ों देल करता है, बेटा, हर जगा, each and everywhere bio technology है, इस बात का विशेश तोर से ध्यान रखिए, हम medical industries में जाते है, test tube baby हो गया, ठीक है, test tube में baby होता नहीं है, मदर के warm जैसी बहतरीन चीज़ कभी इंडिया में, world में है ही नहीं, तो बच्चा develop आपको uterus में करना होगा, पर first stage of fertilization होता है, जो zygote बनाना है, blastula stage तक हम test tube में कर सकते, देन उसको uterus में transfer करना पड़ेगा, uterus जैस baby बनाना है, by technology, आपको कोई special type का gene बनाना है, जिसकी multiple number of copies बनाना है, ये भी by technology, कोई DNA vaccine बनाना है, covid का vaccine बना, आपने इतने type की vaccine को, vaccine, covid shield, ये सब by technology से बनी है, so if you do not have the technology, how you can use the microbes of the environment, so by the use of technology, we can use the microbes of the environment for the welfare of humans, this is the bad technology, okay, और हम किसी भी defective gene को भी cure कर सकते हैं, by the help of bio technology, clear है, आगे बड़े, next, अब principles of bio technology, it is very, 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 very important, ये आपके term 2 में पूछा जा सकता है, ठीक और नीट में भी ये पूछा जा सकता है, नीट और term 2 इन दोनों के लिए important concept है ये, क्या concept है, ये समझते हैं, इसके दो principle है, एक होता है आपका genetic engineering और एक होता है maintenance of sterile condition, अब तुमें इक ही चीज़ को बारबर पढ़ोगे, बारबर सुनोगे, बारबर देखोगे, practice जो है, वो हर इनसान को perfect बना सकती है, Einstein, Einstein नहीं थे, आपको पता उनकी story, और वो कैसे आखरी में बने practice, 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 हम पत्थरों को तोड़ सकते हैं, पत्थरों से पानी निकाल सकते हैं, बाय genetic engineering, genetic engineering क्या होती है, ध्यान से सुनिएगा, genetic engineering में हम किसी के genetic material को alter करके, एक host में घुसा देते हैं, और उसका phenotype change कर देते हैं, यह क्या बोल रही हो मैं, यह अभी आपको समझाती हूँ, मैं ध्यान से सुनना, ठीक है, ध्यान से सुनते जाना, तो सब समझ में आएगा, नहीं सुनोगे तो नहीं समझ में आएगा, सीरी बात है, चलो आजाओ, आजाओ, come on everybody, अब पूरा जो आपका इस चाप्टर का जो basic है, मतलब पूरा चाप्टर जिसके एर्दगिर्द ही हूँ मेंगा, वो मैं आप बोर्ड में लिखने जा रही हूँ, ध्यान से देखना, ठीक है सबसे पहले हमको यह बात याद होनी चाहिए, कि बैक्टीरियल सेल के अंदर डियने होता है, कोई भी जनेटिक मटेरियल है, तो यह है बैक्टीरियल सेल का डियने, clear है, ध्यान से सुनते जाना, तो सब समझ में आएगा, नहीं सुनोगे तो नहीं समझ में आएगा, अब इ X Y Z बैक्टीरिया है, ओके इसकी डिस्कवरी भी हम पढ़एंगे, अब इस बैक्टीरिया के अंदर एक सर्कुलर डीने है, यह जो सर्कुलर डवर स्टैंड डीने है, डवर स्टैंड डीने है, जो आपको दिखाई दे रहा है, इसे हम कहते हैं, बेटा जी लल्ला जी, ननन केन प्रकार ने इंसान दांड भेग मुझे कुछ भी करके चाप्टर आपको जल्दी से जल्स पढ़ाना है ताकि आपको बहतरी नॉलेज एक बार में मिल जाए और अगर कोई बच्चा बोल रहा है डीटेल में पढ़ाओ अभी वन शॉट पढ़ लो इसके लावा बाहर से इसको निकाल लिया तो इस बैक्टीरिया को जो है बिल्कुल भी इकस वाई जैट जो है झो है वी भटता फरक पड़ता है कोई नहीं पढ़ता है क्योंकि इसको निकाल वी लोगा फोई पड़ना तो यह एक एक्स्ट्रा क्रोमोजोमल डबल स्टैंडर सर्कुलर डिने हैं इसके इंदर सेल्फ रैप्लिकेशन का पावर होता है क्लियर है कभी कभी प्लाजमिट में कुछ ऐसे एंटिबाइटिक रजिस्टेंट जीन होने लगते हैं कि इस बैक्टिरिया पर एंटिबाइटिक डालते ज तो कोई फरकी नहीं पड़ेगा क्योंकि उस फलाना एंटिबाइटिक के लिए इसके पास प्लाजमिट के अंदर यह प्रॉपर्टी भी होती कि उसके पास कभी कभी रेजिस्टेंट जीन होते हैं जिसके विजए से पर्टिकुलर बैटिरिया मरता नहीं है पर हम पर्टिक ताल कर इसको रख लीजे इसको हम कहते प्लाजमिट इसको हम क्या कहें बेटा जी प्लाजमिट क्लियर है देखो अब हम इस प्लाजमिट को लल्ला मेरे आखों की तारो चांसी तारो अगर तुम यह समझ जाओगा पूरा वन शॉट इसम मक्कर मलाई की तरह क्लियर हो जाए सुन आया आपने some basically Plasmit क्या है प्लास्मिद एक समझें हमा लीजिए कि हमारे पास एक सुनैगा लोीज्थ शेडिया यह हमारे पास एक डीनए क्लियर यह हमारे पास डीन आ है डीनjem का यह वाला हिस्सा हमारा डेजायर जीन एक और पूरा डियनेल जाके प्लास्मिंट में जोड़ देते ते उतना अपने को चाहिए नहीं अपने को इतना चाहिए ध्यान से समझ लीजे पूरा टेक्नाउलइजी का इस पेज पर क्लियर हो जाएगा यह हमारा एक डियने पर हमें सिर्फ इतना पॉर्षन ही डियने का चाहिए तो यह है बेटा हमारा desired gene, यह क्या है बेटा जी आपका desired gene, this is the desired gene, यह है आपका DNA, और DNA का यह वाला portion है आपका desired gene, clear है इतनी बात, I don't think so, इसमें कोई problem होगी, this is the desired gene, clear, अब हमको क्या करना है, बेटा कट लगा ने, desired gene को निकालेंगे कैसे, तो यहाँ पर आप डालिए एक enzyme, clear, यह हमारा DNA है, DNA का इतना portion हमको चाहिए, ता हम चाते हैं कि कि किसी भी तरीकے से, इस desire gene की multiple copies बन जाएं, क्या चाते हैं, कि कि क्योंकि यह gene जो है, मालो insulin नाम का एक होर्मोन बनाता है, अब हमको चाहिए, कि हमको बहुत सारा insulin चाहिए, तो बहुत सारे जीन बना लो, बहुत सारे जीन बना लो, पर बहुत सारे जीन कैसे Madam, यह ही genetic engineering का objective है कि कैसे हमको multiple copies of gene बनाना है, next thing देखेंगे ध्यां से, भटा दू चलो, आज़ अब इस desire gene को cut कर लो, हाम मैं phase cut कर लिए है, को attention एक blue color कर डिजायर जीण नहीं है शिप्रा मैडम ये आपका डिजायर जीण कट हो गया DG लिख दो इसको मैं ये आपका डिजायर जीण कट कर रखा हुआ है पर आपके मन में सवाल होना चाहिए कि माड़ा माप बोल रही हो कि यहां से काटो तो क्या यूज किया तो बेटा इसमें आप use करते हैं restriction enzyme, ठीक है, इसमें आप use करते हो restriction enzyme, restriction enzyme जो होते हैं वो DNA को बीच में से काट देते हैं, clear, और साथ में आप यही same restriction enzyme इस plasmid को भी काटने के लिए इस्तमाल करो, जो restriction enzyme आपने DNA को काटने के लिए इस्तमाल किया था, वही restriction enzyme इसको use करो, क्या है restriction अब आपका बेटा जी प्लांजमेड भी रडी है चींकए इसने अपना कढ़ा लिया है एंकर यह कट्के रेडी और यहां पर DNA हो गया है अब बेटा divine सुनना अब इस व्यक्सरम एस डी एने को विठा दो बैट गया एडियाने clear है बोलो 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 यह हो गया आपका ठीक clear हो गया अब हमें इसे एक host cell के अंदर ले जाना है ठीक है यह हमारी है host cell clear है यह हमारी होस्ट्सेल जो है यह हमारी हो स्ट्सेल अंदर हमने यह प्लास्मिट किसी भी बैटेरियल देकाल ले देंकाल निजै को बैटेरिया को कोई फर्क नहीं पड़ना अब बेटा आओ मेरे साथ यह डाल दीया तुमoyu डाल दिया डाल दिया clear डाल گया अप यह जो host cell है बेटा यह है आपकी transformant cell कौन सी cell है यह बेटा Transformant cell मैं हमें transformant cell क्यों हो गई ठीक है बें इस process को आप कहते है transformation this process is called as transformation क्यों मैं have transformation किया हमने एक bacterial cell को recombinant bacterial cell में convert कर दिया मैं इसको recombinant bacterial cell आप क्यों कह रही हो क्योंकि इसके पास जो plasmid था वो इसका खुद का था पर अब हमने इसमें कौन सा plasmid आट कर दिया recombinant this is a recombinant plasmid isn't it ये क्या है बेटा recombinant plasmid ये recombinant plasmid है न ये इस recombinant plasmid को हमने एक host cell में डाल दिया host cell क्या है बेटा bacteria डाल दिया bacteria में छहेक बेक्टीरिया में डाल देके तब और लिखा में बेक्टीरिया में डाल दिया है अब ये जो cell कहलाई ध्याँ सुनना ध्यान सुनना चलो ये जो cell आई है ये है आपकी recombinant Recombinant Transformant Recombinant Transformant ठीक है? Transformant यह है? यह है अपकी Recombinant Transformant मतलब आपने Plasmid Transform कर दिया This is Transformation और यह जो Process है It is a Recombinant Transformation Clear है? Done हो गई? यह पूरा है Recombinant DNA Technology मतलब आपने Recombinant Plasmid को Kिसी दूसरे Бेक्टिरिया में कहँ आप अब क्या objective है मैं, क्यों हम इतनी मगजमारी कर रहे हैं, पहले काटो, फिर लगाओ, फिर भिजाओ, ठीक है, आप देखो, ये bacteria के अंदर, इस plasmid के अंदर self replication का property था, तो ये self replication का property के वज़े से, ये जो आपका plasmid था, वो इस तरीके से replicate कर गया, clear, okay, अब यहाँ पर अगर सब देख रहे होंगे, तो यहाँ पर आप देखो, desire gene की कितनी copies हो गई, this process is called as gene cloning, this process is called as gene cloning, यहाँ पर कुछ शब्द आपको clear होने चाहिए, एक तो transformation आपको clear होना चाहिए, gene cloning आपको clear होने चाहिए, ये पूरा process है, recombinant DNA technology, RDT, recombinant DNA technology, clear, कुछ terms आपको बिल्कुल clear हो होता है, ठीक है, उसके बाद restriction enzyme इंजाइम इस्तेमाल करते है, same restriction enzyme for the cutting of DNA, for the cutting of plasmid, जोड़ो, transform करो, अब यहाँ पर multiple gene cloning क्या होती है, multiple copies formation, क्या है gene coal cloning, multiple copies formation, multiple copies formation of desire gene, dg लिख दिया है, desire gene की multiple copies बनाना, so step number one, label कर रही हो है, this is done, this is done बिटा, पूरी कहानी, अब यह page की जरुआ था बेटा जी, हमको बार बार पड़ेगी, बार बार, so सबसे पहले, plasmid निकालिए, plasmid को restriction endonucleus से cut करिए, desire gene को भी cut कर लीजे, number two, number three में जोड़िए, number four में transform करिए, number five में gene cloning करिए, यह पूरा process gene cloning clear हुआ, आपका, 5 step में आपका कहानी clear हो होता है, ध्यान से, listen to me, listen to me, कभी-कभी ऐसा होता है कि जब हम इस plasmid में cut लगाते हैं, जब हम इस plasmid में cut लगाते हैं, तो कभी-कभी plasmid desire gene को लिए बिना ऐसे ही जुड़ जाता है, समझ गए, तो यह plasmid भी अगर इस cell के अंदर पहुच गया, तो भी यह transformant ही है, पर recomb transformant नहीं है, recombinant transformant जब यह recombinant वाला plasmid पहुचेगा तब, यह concept आपको बार-बार इसले सिखा रही हूँ, क्योंकि आखरी में यह बहुत ज़्यादा काम आने वाला है, clear हो गया, so this is the genetic engineering, अब genetic engineering के दो हमारे objective हो सकते हैं, या तो हमें multiple copies of यह वाली gene चाहिए, या तो यह gene इसी cell के अंदर बहुत सारा protein बना देती है, फिर हम इन bacterial cell divide कर जाएंगे, gene divide कर जाएंगे, plasma divide कर जाएंगे, protein बनता जारा है, बहुत सारा protein बनाता जाएगा, फिर हम और बायुर्यिय्ındaki निकालेंगे बोर्ज़ाय में एक्सपोर्ट कर देंगे तो लिए सिकली जीनिर इंग्र tant organism होते हैं या hope या तो आप डिशायर गारेव और लो या तो आप is a Bride can बना लो दो इंवन प्रोंच एगा करेंगे डान आगे बढ़ते हैं चलिए शुरू करते हैं तो जो हम ए है genetic material को chemical एंटर कर देते प्लास्मिंट को तोड़ दिया आपने ठीक है ओके maintenance अब अच्छा देखो बेटा ध्यान सुनो अब हमें इसके अंदर transform कर दिया अब bacteria divide होगा bacteria divide होगा bacteria divide होगा तो उसके प्लास्मिट होते जाएंगे होते जाएंगे होते जाएंगे number of plasmid बढ़ते जाएंगे बढ़ते जाएंगे बढ़ते जाएंगे बढ़ते जाएंगे पर बेटा अगर मालोस में कोई पूरी पॉरी पॉपलेशन खतम हो जाएगी आपका पूरा बाय टेक्नोलोजी जिनेटिक इंजिनिरिंग का प्रोसेस खराब सत्यानास यह दो प्रोसेस आपको याद होने जाएंगे जब हमने क्या किया हमने देख लिया हम तो यहीं से काटेंगे पहले-पहले क्या होता था पूरा प्लाजमिट काटा उसमें पूरा पूरा डिया ने घुसा दिया तो इससे बहुत ज़्यादा प्रोसेस लंबी हो जाती थी आप तो हम वही पॉर्शन काटते हैं जहां से हमको जरूत है ऐसा क्यू आपको कुछ चीज़े और बताती हूं नॉर्मली प्लाजमिट जो है ध्यान से समझ लएजाए यहां पर बिटा इदर सुनला रहे यह जो प्लाजमिट है यह हमेशा वैक्तर किसी के लिए हो सकता है मैं लिख देती हूं प्लाजमिट जो होते हैं यह वैक्टर हो सकते हैं ज टान्स के लिये होता है एक स्बेशन टाइप का प्लाजमिट जिसको कहता है टीया प्लासमिट इसके बारे में भी हम लोगों पढ़ेंगे मैं ऐनीमल सेल के लिए क्लिए यह इसा भी कर सकते हैं कि इस सेल में डायरेक्ट अपना जीन घुसादे इसको कहते है डायरेक्ट ट्रांसफर ठीक बहुत सारे मेथड़ उते है जीन गन बायो लडिस्टिक गन ठीक और अगर आप देखो जान चाहिए अगर आप वेक्टर के थूब कर सकते हैं अपना जीन और आप डारेट भी कर सकते पर डारेट इतना एक्यूरेट नहीं तो महेंगा होता है इसलें वेक्टर के थ्रू करते हैं क्लियर आगे बढ़ें नेक्स्ट इस यह भी हो गया आगे बढ़ रहे हैं चलिए अब यहां पर थोड़ा सा हिस्ट्री जोग्र लिया जो कि टाइफाइड कर रहा था साल्मोने लाटाइफी बेक्टिरिया लिया उसमें उन्होंने क्या किया यह उन्हें ने किया यह 272 में कि यह ले आए एक वजय अपना डिजायर जी इन कहां से ले आए कौन से अले आया यह अपने को लेने देना कुछ ने डीजी लिकूं कि मतलब combination तो यह बन गया बेटा री कॉमबिनेंट प्लाजमिड लला बन गया री कॉमिनेंट प्लाजमिड डन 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 टन ठीक है तो यह हुआ आपके स्टंले कोहें और हरबर्ड वायर का एक्सपरिमेंट जो 1972 में इन्होंने किया था प्लाजमेड लिया काटा और दूसरा अपना डिजायर जीन गुसा दिया कैसे करेंगे यह आगे पढ़ते हैं आई यह ध्यान से और समझते हैं चलो अब जिनिटिक इंजिनिरी में तीन बेसिक स्टेप है जो मैंने आपको पढ़ टी आई फ्लाजमेड तो होसेल प्लांट रेट्रो वायरस है तो होसेल अनिमल सेल बास हो गया पहचान लिए हम लोगों ने उसके बाद अपना डिजायर जीन प्लाजमेड में गुशा कर रोस्ट जेल को मरने मत देना क्योंकि होस्ट जीन का नंबर बढ़ेगा तभी आपक अब हो अब हो थोड़ी देर पहले यह चाप्टर में धड़ा neutrमिध माने तो सबस्मझ में आए गा अभी आपको थोड़ी देर पहले समझा है कि किसी बड़े बड़े ृठ बस्पकॉंद्了吧 छीघीन उसको किस ऐक ठीक्सिंद मीडें आपं आये तो अलग ऑलग औलग हो ज तो नियुक्ले से अब कहानी यहें कि रेंस्टिक्शन एंजब्स की बारे मैं थोड़ा सा को समझना है रेस्टिक्शन एंजब्स एंजब्स को हम मॉलीकुलर सीजर्स भी कहते हैं वाइग यह कळ्सक्रों व्लीक निकलोईस को 1963 में डूंडा गया जो कि दो activity करता था आईये समझते हैं लला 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 आव बटा आओ जाओ घबराओ नहीं है ना restriction ओहो शिपरा मैम हाथ से लिख लो बेटा शिपरा मैम चलो आओ बेटा रहां जे नो restriction enzyme restriction enzyme listen to me very carefully don't go with the अब कैसे restriction enzyme की discovery हुई ठीक है एक बेक्टिरिया था बड़ा प्यारा था ठीक है तो एक बेक्टिरिया सेल्क बना लें फटाबट से यार अब हम इसमें एक बेक्टिरियोफाज का infection करेंगे क्या होता है वाइरस यह कर दो बेक्टिरियोफाज का क्लियर है ऐसा इक्स का हेड बना लो यह बना लिए बेक्टिरियोफाज का infection क्या होता है नहीं समझना बेक्टिरियोफाज है वाइरस धरा धर शुरू करते हैं यह है एक वाइरस क्लियर अब ध्यान से समझना सबसे पहले इस E. coli का खुद का DNA बना लो this is the DNA of the E. coli clear ठीक और उसके बाद उसके बाद इसका plasmid बना लो clear plasmid बना लो clear अब समझना हम restriction enzyme को restriction ध्यान से सुनता जाना है न हम लोग molecular biology में restriction enzymes का इस्तमाल करते वाइवी कॉल डाज रेस्ट्रिक्शन एंजाइम इस भाई साब ने इन भाई साब ने किया यह अरे यार इन भाई साब पड़सम ने किया यह कि अपना genetic material यह डाल दीह यह इनका genetic material आ गया ठेक इस bacterial cell के अंधर कुछ ऐसे enzymes बन रहे थे इस bacterial cell के अंधर कुछ ऐसे enzymes बन रहे थे जो इसे धरडडड़ड़़ड़ काट डाले clear इसको हम कहते हैं क्या आपका बोलो इसे हम कहते हैं endonuclease enzyme क्या है यह समझते हैं अभी यह endonuclease अब क्या बोला मैंने भया बैक्टिरोफाज एक वाइरस था कैसे इस डिसकवरी हुई है वह बतारी हो बैक्टिरोफाज एक वाइरस था उसने किसी बैक्टिरिया पर इंफेक्ट किया उसने सोचा कि इस बैक्टिरिया को माट डालूगा पर जैसे इसको नहीं मार पाये बलकि इक उलाई ने कुछ ऐसा प्रेडियूस कर दिया जिससे बैक्टि यह अगर इस डिन इस जनेटिक मटेल को मार सकता है तो इनके पास एक और डिफेंस मेकैनिजम होता है कि यह अपने चारों तरफ मिथाइल गूरूप एड कर लेती है मिथाईल क्लियर है चीक है ड़न समझे तो बैक्टिरिया के पास एक सेल्फ डिफेंस की प्रॉपर्टि आ गई जिसके अंदर एक आया एंजाइम एंजाइम ने इस वाइरस के इंटिक मटेरिल को मार दिया और इन्हों ने अपने एंड पर मिथाइल ग्रूप जोड़ दिया अपने डियने के कि तुम हमको तो नहीं मार पाऊगे और इस तरीके से इस रस्ट्रिक्शन एंजाइम की खोज हुई अब आई आपको थियोरी पढ़ा देती हूं मैं थ्यान से समझेए ओके इन 1963 टू एंजाइम रिस्पॉंसिबल फॉर दू प्रकार के एंजाइम ढूंडे गए जो बैक्टिरियो फार्ज की ग्रोथ बैक्टिरिया के अंदर नहीं होने देते थे एक एंजाइ पास इस बैक्टिरिया के अंदर बेटा जी दो एंजाइम थे दो एंजाइम थे एक एंजाइम ऐसा था जो एक एंजाइम ऐसा था जो बैक्टिरिया के डिने में मिथायल ग्रूप जोड़ देता था और एक ऐसा था जो वाइरस का जिनेटिक मठील काट डेलता था जिससे E. coli को क्या मिली जिससे E. coli को मिली protection, जिससे E. coli को लला मेरे जिगर के टुकडो, आखो के तारो, चांच से तारो, क्या मिली protection, clear, what to word NCIT, what to word NCIT, clear, आगे बढ़े, अब restriction एंडो जो एंजाइम्स होते हैं ठीक है किसके डिस्कवरी आपके आपके स्मित विलकॉक्स और कैली ने की यह नहीं आएगा आपको ठीक है अब रेस्टिक्शन एंडो नुकलिएस ठीक है बेसिकली रेस्टिक्शन एंजाइम को हम नुकलिएस भी कहते हैं कितना बुरा लिख रही हो है आश बराम नया बोड़े थोड़ी आदक डाल रही हूं मैं ठीक है रेस्टिक्शन एंजाइम को बेटा जी हम नुकलिएस भी कहते हैं रेस्टिक्शन एंजाइम को हम नुकलिएस भी कहते हैं नुकलिएस मतलब ऐसा है नुकलिएस नुकलिएस मतलब नुकलिक एसिट को काटने वाला bulbs du italiano काटने वाला और इन्यको काटने वाला और रटने वाला ओर और इनल कॉक्त ने वाला और हमें घ्लीक बिए ने को काटने वाला और झॉसके अधार पर लो होते हैं एक होता है exonuclease है बेटाजी exonuclease और एक होते है लला endo-nuclease 1 होता है exonuclease और एक होता है endo-nucleus restriction enzyme on the basis of the molecule कि वह वह किस्चिक्व का चनएटिग restriction enzyme पॉन से molecule को काट रहे हैं Nucleus कहते हैं已को इंतलब मतलब study no Part nice onfähig होंद उसे साइट और हैं कि तुम बाहर से काट रहे हो 2 से कात sharpie ex ozone Nik ये को हमेशा साइट से काटते हैं और बीच-बीच में से काट देते हैं रिकॉमिनेट डियने टेकन और में हम लोग कौंसा इंजाइम इस्त्वाल करते हैं यह वाला एक्जो नूकलेज नहीं इस्त्माल किया जाता है अब आये सबसे पहला restriction enzyme जो है वह है आपका हिंड 3 हिंड 3 3 3 हमेशा restriction enzyme को Roman number से दिखा जाता है हिंड 3 restriction enzyme आपका हीमोफिलेस influenza bacteria से निकला हीमोफिलेस influenza bacteria से निकल न ठीक है यह हमیشہ किस DNA sequence को काटता है वो समझते हैं अब एक बात और समझे हर restriction enzyme हर जगा जा कर नहीं काट सकता clear है हर restriction enzyme हर जगा यह clear हो गए आपकोlla हर restriction enzyme हर प्रकार की चीज़ों को नहीं काट सकता every restriction enzyme restriction enzyme कौन बनाता है बैटा ये समझते है restriction enzyme bacteria बनाते हैं डिजाइन बना ले यह तो मेरे को बाईलोजी पड़ाना 910 11 12 नीट तो मैं मैं आज क्यों पड़ांगे मेरा काम किया तो मैं तो वही जगह पड़ाओंगे जामे को जरुवत है अब मैं जरुवर्वर क्यों पड़ाते रहुंगे तो यह जो रेस्टिक्शन एंजाइम होते है लल्ला मेरे बच्चों मेरे आखों की तारो चांस तारो डिया डिजाइंड कि हम यहीं पर अटाक करेंगे जैसे कि जो पहला restriction enzyme है वो है हिंड 3 और यह हिंड 3 6 base pair पर अटाक करता है यह 6 base pair 1 2 3 4 5 6 ठीक है देखो aag ctt ठीक है हिंड 3 ओके 6 यहीं पर अब इस पूरे plasmid invator बेटा जी ध्यान सुनों इस पूरे plasmid में वह restriction enzyme को काटना है इस पूरे plasmid में जहां पर भी इसको यह वाला sequence दिखा चार पाच छे ठीक है a a g c t t ठीक है इदर लिख लेते हैं a a g c c t t जहां पर भी यह वाला sequence दिखेगा यह वहीं पर कट लगाएगा clear है अभी आपको कुछ और properties दिखाती हूं ठीक है तो इसे हम कहते हैं recognition sequence कोई भी restriction enzyme किसी भी जगा को काटने के लिए पहले वो देखता है मेरा sequence का है मेरा sequence का है जहां उसको मिलता है कि यह बाला मैं तो भाई यह a a a g c t t कोई पचानना है तो मैं वहीं पहचानूंगा और वहीं पर कट लगाऊं गया clear है समझ में आ गई बात हमारे पास total 900 restriction enzyme हम जूण सुके हैं करीब 230 bacteria से clear आगे बढ़ें next is अब इसकी naming सीख ले पॉपलर बेड़ी पॉपलर रस्टिक्शन एंजाइम इको और ओविसली इको है मतलब इस चिरीचिया सीओ मतलब को लाई आर मतलब रस्टिक्शन एंजाइम तो बेसिकली इसकी naming हम सीखते हैं कैसे करते हैं restriction enzyme की nucleus जो है ECO-R1-13 नाम है इसका ठीक है ECO-RI भी कहते हैं इसको हम लोग ठीक है ECO-R1 जो है आपका ECO-R1 यह है क्या चीज़ समझते हैं ECO का मतलब है esterichia coli R का मतलब है restriction enzyme ठीक है यह देखो बेटे हो ECO-R1-13 का मतलब समझते हो क्या होता है इसका मतलब यह है कि यह esterichia coli से निकाला जाने वाला enzyme है जिसका number 13 है esterichia coli का जो आपका देखो E मतलब esterichia coli R मतलब कौन सा strain है RY-13 esterichia coli के 13 numbers strain से निकालने वाला first identified restriction enzyme है फिर से समझे ECO-R1-13 नाम है इसका क्या नाम है ECO-R1-13 कहते हैं इसको हम E का मतलब esterichia CO का मतलब coli R का मतलब strain कौन सा नंबर है 13 नंबर ECO-RY-13 strain से पहला bacteria का जो enzyme है वो strain जो है isolate किया गया है फिर से समझो फिर से समझो फिर से समझो है देखो E का मतलब है esterichia CO का मतलब है coli R का मतलब है ry-13 यह strain का नाम है मतलब कौन सा e coli है ry-13 और यह first मतलब first restriction enzyme है इस strain से निकाला जाने वाला पहला restriction enzyme है यह strain से और भी निकाले जाएंगे तो r2 हो जाएंगे r3 हो जाएंगे r4 हो क्लीर तो eco r1 का मतलब यह है sterechia coli के r13 से निकाला जाने वाला पहला restriction enzyme है इस तरीके से हम लोग naming करते हैं जैसे कि हिंड 3 हिंड 3 क्या है कि हीमपिलेस influenzae से निकाला जाने वाला तीसरा आपका restriction enzyme है ठीक है समझ में आ गई बात और किस क्लास को बिलोंग करते हैं नुक्लीजिस जो मैंने आभी आपको बताए दो प्रकार के आऱ ने ठीक है और पेसिस ऑफ ड़ाइट कि वो क्या काट रहे हैं वijn दो प्रकार क्यों किस जगह इक्जगह से मतलब देखो exonuclease मतलब side से काट दिया, यह यहां से काट दिया, अलग हो गया, अब endonuclease जो center से, beach beach में से काटते हैं, clear है, समझ में आई बात, पर restriction endonuclease क्या होता है, वो समझते है, restriction endonuclease का मतलब यह है, restriction endonuclease का मतलब यह है, कि हम तुझे तो grow नहीं होने देंगा, और साथ बराबर एंड प्रेड्यूस नहीं करते बराबर बराबर तो कभी नहीं प्रेड्यूस करेंगे ऐसा क्यों है यह भी हम समझते हैं ठीक है समझ में आगई बात ना लिसन तो आप अगर आप देखो ध्यान से देखो मेरी बात ध्यान से यह जो डीन यह है आपका ध्यान से सुनन माल लो कि यह है आपका plasmid माल लो कि हमने plasmid को ऐसा काट के खोल लिया है ठीक है और यह है आपका यह क्या eco-arwan है क्या ठीक है ओके और यह है आपका माल लाला यह है आपका desire gene ठीक है अब इस plasmid में इस desire gene को घुसाना है ठीक है कैसे गुसाएंगे तो अब आप यहां से कट लगाओ ठीक है एक सेम जगा पर यहां पर कट लगाओ यहां पर कट लगाओ ठीक है बिल्कुल घबराना मत जब आप यहां से कट लगाओगे तो यह वाला अलग यहां से कट लगाओगे तो यह वाला अलग यहां से कट वो यहां पर आके फश जाएगा लोगे देस यह रेड वाला जो है वो ब्लू वाले के साथ ऐसा फश गया यह जो एंड्स होते हैं बच्चो इनको हम कहते हैं इनको हम कहते हैं sticky ends क्या कहते हैं हम इसको sticky ends ठीक है समझे कुछ वह लो समझ में आया कुछ देखो देखो दियान से छिक जी ए ए ए टी टी सी ठीक है जी ए ए टी टी सी देखो मैं हिंट 3 के देखा लाँ ठीक है ओके है फिंट 3 के नए e को आर्वन गई दिखाती हूँ एको आरवन गई दिखाती हूं चलो ओके जी ए एए टीटीसी दिख रहा है आजओ आज़ो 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 पिक सेम चीज इको आरवन का ये है रिकनिशन सीक्वेंस इको आर वन जो एंजाइम एको आरवन इस रिचे कोलाई के आर वाई 13 से निकाला जाने वाला पह ठीक, समझ में आ गई बात, आप समझते हैं, E को R1, G, A, A, T, थोड़ा साफ बना लेती हैं, G, A, A, T, T, C, बनाओं मैं इसको, बोलो, ठीक है, ओके, यहां से भी आपको, देखना, देखना ध्यान से, इसका opposite बनाओं, C का क्या होता हमेशा, G, A, A, T, T, C, यह भी हो गया, 5-2, 3-1, clear? restriction enzyme, हमेशा ऐसे sequence पर attack करते हैं, जो यहां से पढ़ेंगे, यहां से पढ़ेंगे, listen to me, listen to me, restriction enzyme, हमेशा उस जगह पर attack करते हैं, कि 5-2, 3-1, आप चाहिए, ऐसे पढ़ लो, चाहिए, ऐसे पढ़ लो, आएगा, same, G, A, A, T, T, C, G, A, T, C, आया, इन sequence को, हम कहते हैं, palindromic sequence, ठीक है, palindromic sequence, clear? पहलें, क्या हो गया है, palindromic sequence, clear है बेटा, थ्यान सुनो, so restriction endonucleases, जो होते हैं, वो किसी specific जगह पर ही work करते हैं, अगर आप 5-2, 3-1, ऐसे पढ़ोगे, G, A, T, C, चाहिए, आप 5-2, 3-1, ऐसे पढ़ोगे, तो भी G, A, T, C, clear? ठीक, पर कभी भी restriction enzyme, बराबर बराबर cut produce नहीं करते हैं, मैं बस यही वाला बता रही हूँ, आपको लाओ, यहाँ पर restriction enzyme ने, यहाँ पर यह देखो, G से A के बीच में cut किया, और यहाँ से G से A के बीच में cut किया, clear? यह है बेटा जी, आपका plasmid, यह क्या है बेटा जी, आ G, A, A, T, T, C, जो restriction enzyme आप वहाँ पर use कर रहे हैं, यहाँ पर use करोगे, clear? तो G से A के बीच में यहाँ cut करो, G से A के बीच में यहाँ cut करो, clear है? बोलो, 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 चीक है? G, A, A, T, T, C, G, A, T, T, C, clear हुआ? अब आओ, द्यान से सुनो, अब अगर आप यह वाला देखो same मैंने यही बनाया आपका, same मैंने यही बनाया आपका, ठीक है? ओके, A से G के बीच में कटा, A से G की बीच में, A से G की बीच में कटा, ठीक है? जब आप इसको cut करोगे, तो आपको क्या दिखाई देगा बोलो? जब आप इसको cut करोगे, तो यह ऐसा दिखाई देगा यह पूरा कटके अलग हो जाएगा ना यह पूरा पाट कटके अलग और यह जी कटके अलग यह ऐसा दिखाई देगा और यह कैसा दिखाई देगा यह कैसा दिखाई देगा यह ऐसा दिखाई देने लगेगा यह जी कटकर अलग यह हो गया A, A, T, T, C और ये हो गया आपका ये दर से G cut के लग चिक, समझ रहे हो बात को तो जब आप ये सरीके से cut करोगे तो आपको न, ध्यान से सुनना चे, और या तो आपको तो आपको ऐसे sticky ends मिलेंगे देखो, बराबर cut नहीं हुआ ध्यान से सुनते जाना देखो, देखो, देखो इसको मिटाओं, इसको मिटाओं, देखो ठेक ये देखो अब आपने इधर से cut लगाए, ये पूरा पार्ट कट के अलग हो गया इधर से cut लगाए, ये पूरा बचा, बाकि सब कट के लिए तो ये जो ends आपको दिखाई दे रहे हैं, बेटा ये जो ends आपको दिखाई दे रहे हैं, इनको हम कहते है sticky ends, क्या कहते हैं बेटा, sticky ends ये हुआ आपका plasmid का sticky ends ऐसे ही आपके desire gene पे sticky end होंगे और दोनों लोग आपके फश जाएंगे ये मालो की आपका plasmid है यहां पर eco r1 ने अटाक किया, सेम इधर eco r1 ने अटाक किया eco r1 ने अटाक किया, कैसे अटाक किया समझ करें ना, यह ऐसा जब आप eco r1 में यहां सा अटाक किये, तो यह वाला part कटके पूरा अलग हो गया, चीक है, यहां से यह वाला part कटके अलग हो गया अब यह वाला पॉर्शन जो खाली है और यहां पर यह वाला पॉर्शन खाली हो तो यह पूरा आके यहां पर फस जाएगा यह पूरा इधर से आया और इधर आके फस यह पूरा पार्ट कटके अलग हो जाएगा यह यह पूरा पार्ट कटके अलग हो गया यह ज नमचते हैं और और होंगे यह देखो यह हुआ और यह इमेज अगर आपको क्लियर हो रही हो तो देहां से सुनो वह ही है यहां पर restriction endo nucleus देखो देहां से चलो दूसरा बताती हो दूसरा बताती हो चीक है और देख रही हूं कि इमेजेस हैं तुमारे पास देखो देखो इस्टिकी एंड्स प्रेड्यूस करने से प्लाजमीड और होस्ट का डिजायर प्लाजमीड और डिजायर जिन आसानी से जुड़ जाते हैं और हमेशा जो इस स्पेसिफिक पॉइंट पर ही कट करते हैं शुगर फॉस्फिट बैक बोन पर कट करते हैं ठीक है रिस्टिक्शन एंड्डो न्यूक्लियस जो है यहां से पढ़ो चाहे उधर से पढ़ो दोनों एक ही होता है इस पैलेड्रोमिक सीक्वेंस इको आर्वन क आगे पैलेंड्रोमिक सीक्वेंस मैंने आपको बता दिया नो लिसन टुमी वैरी कैरफुली देखो यह जो है जी एटीटीसी यह एको आर्वन का यह हमेशा जी से एक बीच माटा करता है यह आद रखियेगा ठीक है यह भी बता दिया मैंने आपको आगे बढ़ते हैं नेक स्टिकी एंड्स कभी भी आप बराबर बराबर मत काटना नहीं तो इस प्लाजमिट को इस डिजायर जीन से आप जोड नहीं पाओगे एक ठीक है देखो देहां से, ये दो हाथ थे, चीक है, ये दो हाथ थे, clear, मैंने क्या किया कि इस हाथ का ये वाली उंगली हटा दी, चीक है, ओके, ये वाली उंगली हटा दी, और इस हाथ के ये तीन उंगली हटा दी, अब बेटा, देखो, फसाना जादा असान हुआ कि नहीं हुआ, य यह रहे आर यह से लिक्रंट कर दो भाले पास यह था रहे हमने इस वाली इंगली इस वाले हाथ की वारी मर 우리는 दी की मिन अब उसके रखा दी औब सुलोगे यंवार है जादा रहत है और इन तीनों के फासानी से फिस होंक as sticky ends बेट मेंट सोम क्या क्याते है इसको खूआ को इसको ऑ्ड्स चैनी हमने यहां से रिस्टिक्शन इंजाइम से इसको ile किया और इसको क्ट किया initiator देखना रश्यां करना और फूरा पार्ट गजाएंगा ठीझ यहां से कट लगाए तो सिर्फ एक यहां से तो यह पूरा पार्ट कर गया ठीक है और यहां से तुमने कट लगाया तो तो सिर्फ एक बेस पेर कर वह वह आप सीधे ले जाओ और इसको यहां जाके फसा दो भाईया तुमने इसको फसाने के यहां जगा खाली कर रखी है और इधर फसाने के लिए हैं सुनों यहां देखो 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 यहां पर इसको इस जगह पर पूरी पूरी खाली कर रखी है यहां ले जाओ लगा दो कोई दिक्कत फस जाएगा आपका डियाने और यहां पर सारे बेस पेर हैं तो हमने एक बचा रखा है fixing असान समझ में आई कैसे कर रहे हो आप आपने इस जगह पे काटा listen to me very carefully यह समझ जाओगे तो सब समझ जाओगे यहां पर तुमने यह मालो हमारा plasmid और यह हमारा desire gene कुछ भी करके इन दोनों को जोड़ना है ठीक है किसी इसको कट लगाया तो यह सारे लग हो गया जहां सब कट लगाएं ऑगे वाला सब चलागे आप देखो जब ग्रीन वाला खटा दिया यहाँ से पूरा चला तया इस इसको क्या कहते है बच्चों स्टिकी एंड जी पूरा चला गया आगे वाले आपको यादो तो हमने यहां पर हमने एक को हटा है तो यहां से एक वाला यहां आ जाएगा आ गया और यहां से आपने सारे हटा दिये पर यहां पर आपने सारे बचा लिए तो इधर वाला सारा इधर आ गया तो अब देखो कैसे फसे गई यह एक सीधा एक यहां पर आ गया देखो ब्लू वाला सीधा यहां you cannot make the proper bond between the plasmid and desired gene, this is the plasmid this is the target gene, you जैसा cut जैसा cut तुमने यहाँ पर बनाया है जैसा cut तुमने यहाँ पर बनाया है आपके plasmid में के desired gene में भी वैसा ही cut होना चाहिए, तब ही फसेगा एकदम complimentary cuts होने चाहिए और जो cut सोते हैं इनको हम sticky ends कहते हैं कभी भी cut बराबर नहीं होगा, cut हमेशा ऐसा ही होगा, this is called as sticky ends ताकि फसाने में आसानी हो ठीक है, और जब भी हम बात करते हैं देखो जैसा, इधर सुनो जब भी हम बात करते हैं मालो यह sticky end बनाया रखा है यह वाला इसमें आके फस गया, यह पूरा आके इसमें आके फस गया तो यहां पर सीधे है आपको जो है कोई टेंशन नहीं लेनी है यह अपने आप फस जाएगा, sugar phosphate backbone बना लेगा कुछ नहीं पर दो DNA को आखरी से, पॉइंट से जिसमालो यह plasmid है और इसमें आपने कोई desire gene गुसाना है तो side by side जोडने के लिए आपको एक enzyme चाहिए जिसको आप कहते है ligase, clear है आपको यह यहां से लाने में, यहां फसाने में कुछ नहीं करना है पर sides से जोडने के लिए, द्यान से तो देखो पर आपको sides जोडने के लिए, यह sides को जोडने के लिए आपको चाहिए ligase enzyme, ठीक है इसको कहते है DNA ligases, clear, आगे बात करें जब हम plasmid में cut लगाते हैं clear है यह पनी बात सब को restriction enzyme, endonuclease वाले, recombinant DNA technology में इस्तमाल होंगे, जब भी हम DNA को cut करेंगे blunt ends नहीं लाइएगा, this is called, यह DNA को यहां से cut कर दिया this is called as blunt ends, यह होते हैं blunt ends blunt end हमको नहीं चाहिए, हमको हमेशा चाहिए कैसे sticky ends देखो ऐसा sticky end, ठीक है, हमको चाहिए sticky end, ऐसा अब यह वाला जाके बेटा, इसमें फस जाएगा, यह वाला जाके इसमें फस जाएगा, दोनों DNA ऐसे बन जाएगे, clear, तो यह होते हैं, आपका blunt ends नहीं चाहिए, हमको sticky ends चाहिए, ताकि फसाना आसान हो, clear है, समझ में आगई बात, देखो हमने यहां से पूरा DNA टाय, इसके से उपर वाला टाय, इसको यहां जोड़ दिया, यहां से हमने सिर्फ पूरा DNA का छोटा वाला पाठा है, छोटा वाला इसमें जोड़ दिया, तो आपको इस तरीके से cutting करनी है, पर मैम, कहानी यह है कि अगर हमने plasmid को cut कर लिया, मैम अगर हमने plasmid को cut कर लिया, यह plasmid का टुकडा पड़ा हुआ है, तो हमको कैसे पता चलेगा कि plasmid cut गया, ठीक है, हमारे पास एक DNA है, इत्ता बड़ा, हमने अपना desire gene काट लिया, हमको कैसे पता चलेगा कि desire gene कट गया हमने अपने प्लाजमीड में अपना डिजायर जीन घुसा दिया यह सब हमको कैसे पता चलता है हमको दिख रहा है क्या माम यह इतने चोटी सी माइनूर सी चीज होती कुछ दिखे पिखेगा नहीं अगर आपको लग रहा है तो यह आपको नहीं दिखेगा ठीक है एक बर रिवाइस करें एंजाइम हमेशा रिकगनीशन सीक्वेंस को ही काटता है कभी ब्लंट एंड नहीं करना स्टिकी एंड्स ताकि फसाने में असान हो जिस चांते हम जल एक्टरोफोरी सग्लियर वेरी इंपोर्टन तेंग और यह आपके एकजाम में आएगी तो थोड़ी दे तक छोड़ देते हैं और वो जो है जम जाता है अब इसमें क्या होता है एग रोज जो जेल होता है इसमें पोरस जेल है क्या यह पोरस जेल है जिसमें डिने जो होता वो ट्रैवल करता है DNA होता है negatively charged DNA क्या है बेटाजी negatively charged plasmid भी DNA का बना है और desire gene भी DNA का बना हुआ है ठीक अब हमको यह पता लगाना है कि plasmid कटा यह नहीं ठीक है dance सुनो नहीं कटा करो जले लेट्रोफोरेसेश ठीक माल लो कि इस प्लाजमिट का साइज है 100 बेस पेयर भाई आडिया ने का है तो बेस पेयर होंगे अब जब हम इन उसको काटा तो हमारे पास 20 बेस पेयर का एक आना चाहिए और एक आना चाहिए 80 बेस पेयर का अब अगर ऐसा आया मतलब कड़ गया है नहीं आया तो नहीं आई यह क्या बोल रही हो मैं आप थड़ा बताओ जल एलेट्रोफोरेसेश जो है यह एक रोज जल का एक बेड होता है इसमें चोटे-चोटे गड़े बनाओ ठीक है बनाते हैं हम लोग उसके इनको हम कहते हैं वेल्स क्या कहते हैं जय जय को फ्फर में डुबाओ जयल होता है बफर में डुबा दिया है उसके बाद इसको ऑच्पर और सजो पोजिव को अचोट एनोड वो होता है और फॉजिटिव को अंत्रत करता है जोर फॉजिशीव होता है और फॉजिटिव को हॉजबं करते है जरीी को और अब इसे पूरा ब्लेंहें दुबर दो उसके बाद दोनों साइब प्लाजमिट जो है आपका DNA भर रखा है इसमें आपका DNA भर रखा है बेटा ठीक है ना अगर प्लाजमिट नहीं कटा होगा तो हमें सिर्फ 100 बेस पेर की एक जगा पर ये बैंड दिखाई देगा पर अगर प्लाजमिट कट गया होगा तो हमें दो बैंड दिखाई देंगे ए एक 20 वाली जगह पर एक 80 वाली जगह पर कैसे मगाते हैं यहां पर मारकर्स होते हैं यहां पर मारकर्स होते हैं बताते हैं अगर 20 के सामने आ गए तो तुम 20 वाले हो 80 के सामने तुम्हारा बैंड आ गया तो यह है अब DNA इस एक रोज जल की उपर कूदता है चलता है चलता है क्लिर है समझ में आई बात जिस dna का वेट जितना भारी रहेगा उतना पीछे रह जाएगा ठीक है भाई नेगटीव चार्ज है तो पॉजिटिव की ओर ट्रैक्ट होता हुदर चला जारा चला जारा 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 जिसका वेट जितना हलका होगा वो पीछे की और दिखाई देगा अब आपको देखना है कि आपका प्लाजमिट जो है वो कटा यह नहीं तो आपके पास एक असी वाला वही बीस वाला असी वाला भारी है तो आगे रह जाएगा 20 वाला लाइट तो पीछे चला जाएगा मैडम हम सोच कैसे जाने कि सही कटा है नहीं कटा हमारे पास मारकर होते हैं स्टैंडर होता है यहां पर हम मारकर लोड करते हैं तो सब के सामने एक स्टैंडर बैंड बने होते हैं अगर आपका 20 के सामने आपका रुका तो मतलब सही कटा है असी के सामने रुका तो आपका सही क सीधे शब्दों में लिखा हुआ है फिर यूवी रेज में देखो यह बैंड आपको औरेंज किलर के चमकते हुए दिखाई देंगे तो अगर असी के सामने रुखे तो सही कटे हो नहीं रुके तो नहीं कटे कुछ गढ़ बढ़ हो गया है तो इस तरीके से हम पता लगा सकत नहीं है तो डियने फ्राइग्मेंट्स रहे में आपको बैए भार के बारे मैं बताए भी इस संदेड्ड मार कर सोते हैं कि हमको यह पता लगाते कि भाई आपने सही काम किया यह यह पार करें मार्कर है अब माल लो जो जिता भारी होगा टना आगे होगा जो लाइट रोग दौर होगा यह सो-तीन-तीन-पूरं मेरे यह था फाई ह змीट का एक साइस हजार enfant के सामने तरीकर यह स्टेंडर्ड है और इसके सामने आपके सैंपल रॉकने चाहिए और सिसको हम देखते कैसे हैं यह यूवी जो है आपका यूवी का यूवी रेस का मशीन होता है ठीक है और इसके अंदर हम लोग जो है देखते हैं ठीक तो commonly हम क्या use करते हैं agrose use करते हैं बिटाजी क्या use करते हैं बोलो हम use करते हैं agrose अरे या हम क्या use करते हैं बिटाजी agrose ठीक है agrose जो की seaweeds algae से निकाला जाता है आगे बढ़े DNA fragments जो होते हैं वो size के recording होते हैं बढ़ा आगे छोटा पीछे, clear है और उसके बाद हम उसे देखते हैं आपकी UV radiation में, clear है तो आपका वो होता है जो agrose gel होता है यह porous होता है उसमें DNA ऐसे ऐसे कुदक कुदक के जाता है clear अब आपका DNA के bands हमको यह समझ में आगे यह 200 के सामने जो DNA दिख रहा है वो अपना DNA है उस DNA को निकालना है तो DNA को जो है orange color के band दिखते है UV radiation के अंदर क्योंकि हम gel को stain करते है यह 3DM bromide से NCRT की lines है यह आपको एक-एक line एक-एक शब्द एक-एक अक्षर पता होना चाहिए ठीक है उसके बाद आपन ने उसको stain कर लिया उसके बाद उसके बाद हम लोगों ने उस जगा को mark कर लिया यह है हमारा DNA चीक उस DNA को हमने scrape करके बाहर निकाल लिया इस process को हम कहते ही illusion क्या कहते है illusion cut the DNA जहां पर आपका gel में जहां पर DNA दिखाई दे रहा है इस process को हम कहते illusion चीक है समझ में आ गई बात और अब आपका DNA जो है वो ready है कहां पर जाने के लिए plasmid में जाने के लिए पर यहां पर अभी आपका इतना DNA है क्या यहां पर अभी आपका इतना DNA है क्या नहीं तो DNA को थोड़ा सा amplify कर लो by the PCR polymerase chain reaction clear है so DNA is ready ठीक है DNA is ready clear है done है उसके बाद आप जो है DNA को निकालो DNA को store कर लो और फिर अपना plasmid लाओ ठीक है सब कुछ मतलब आपका जो desire gene है वो भी आप electroforesis से पता लगा सकते हो कि सही कटा है और नहीं कटा है plasmid भी पता लगा सकते हो कटा है नहीं कटा है दोनों पता चल गए सही कट गए है ठीक है अब इन दोनों को mix कर दो ठीक है plasmid आपका वैक्टर है desire gene आपका desire gene है जिसकी multiple copies बनानी है पर कैसा end चाहिए है sticky ends चाहिए blunt end नहीं आईसा आईसा नहीं कर देना रहे हमेशा sticky ends और उसके बाद joining करेंगे join करने के बाद weight बढ़ जाएगा फिर geletrophoresis करो weight बढ़ेगा तो आपको समझ में आ जाएगा desire gene का 20 base pair size था कटे हुए plasmid का 80 था दोनों के जोड़कर 100 base pair बना चाहिए 100 base pair के सामने सारे bands आए मतलब आपका recombination हो गया है तो geletrophoresis is the बहतरीन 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 टेकनीक जिससे हम ये चीज़े पता लगा सकते हैं अब आते हैं vectors के बारे में क्या vectors सिर्फ और सिर्फ plasmid हो सकते हैं किसी को भी vector हम बना सकते हैं क्या किसी हर plasmid को क्या हम vector बना सकते हैं आईए ना उसके बारे में बात करते हैं चलो चली अब आपको एक और चीज़ बता लेती हैं vectors जो होते हैं they are plasmids ठीक है पर हर प्रकार के plasmid को हम clone करने के लिए इस्तमाल नहीं कर सकते हैं तो cloning vectors क्या होते हैं उनकी क्या प्रापटीज होनी चाहिए उसके बारे में जानते हैं clear है plasmid को cut किया desire gene को निकाला plasmid में specific sequence पे cut किया restriction enzyme same specific sequence पे desire gene पे cut किया ऐसे ends बनाए जो कि चिपक जाया असाने से this is called a sticky ends चीक है कौन से sequence पे cut करते हैं पेटा जी पेलेंड्रोमिक sequence पे जो कि इधर से पढ़िएगा फाइड़ त्री डशेंड से इधर से पढ़िएगा फाइड़ त्री डशेंड बिलकुल से मक्खन मलाई चीक है चलिए तो वेक्टर्स क्या होते हैं जो DNA को क्यारी करें इंटू दा होसल ठीक है अब आपका जो वेक्टर्स होते हैं वो अलगलग प्रकार की हो सकते हैं जैसे कि प्लाजमेड एक्स्ट्रा क्रोमोजोमल सेर्कुलर डबल स्टैंडर्ड सेल्फ रेप्लिकेटिंग प्लाजमेड बैक्टिरियो फार्जस जो होते हैं यह भी हो सकते हैं जो की वारिस फेंटिरियो को इंफेट करते हैं इनके ध्रू भी आप अपना डी ना बैक्टीरियो में घुसा सकते हैं टीक है अगला next द्यानते समाजने हर एक वेक्टर्पे हर एक वेक्टर्पे कि ठिक जहां पर जहां से replication start होता है उसको हम कहते है ORI हर एक vector पर जहां से replication start होता है उसको हम कहते है ORI ORI is called as origin of replication ORI को हम क्या कहते हैं बेटा जी it is called as origin of replication यहां से आप cut करिए ठीक और यहीं से replication start होगा clear है now अब एक और बात बताती हूँ हर एक vector के अंदर high copy number बनाने की property होने चाहिए it is defined as the number of copies of the vector present in a cell ठीक है तो हर जो है copy number कितना copy number तुमारा कितना copy number बना सकते हो so number of vectors or plasmid present into the cell clear है तो best known vector कौन सा है आपका plasmid clear तो origin of replication जहां से replication start होगा clear जहां से cut करना है उसको हम कहते है recognition sequence आज हम बात करने वाले हैं सबसे पहले plasmid is the best vector ठीक है plasmid सबसे अच्छा vector होता है आज हम एक man-made plasmid के बारे में बात करने वाले हैं जिसका नाम है PBR 322 PBR क्यों कहते हैं क्योंकि PBR 322 why it is called as PBR 322 क्योंकि BR का मतलब होता है PBR 322 पहला artificial यह लिखा हो आपने हमने plasmid e-coli से निकाला पर इसको थोड़ा सा अपने क्या किया थोड़ा मौडिफाई किया सब्सक्राइब कर रहे हम लोग उम्मीद कर रही हूँ कि आपको सबसमझ में आ रहा है सो यह सबसे पहला बेटा जी artificial cloning vector है मतलब हम लोगों ने किया यह है कि इसको बॉलिवर और ने ने 1976 में बनाया चीक अब इसमें क्या feature है वो ध्यान से समझेगा आईए ध्यान समझते हैं सो यह देखो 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 ध्यान से सुनो यहां से होना चाहिए original replication ओ रही हमेशा यार रखिए कि जहां से डिना का राप्लिकेशन स्टार्ट हो जोड़ना है तो रेपलिकेट करना लिएने को चीक है यह original replication से होता है कोई भी the DNA का piece हमेशा यहीं पर आकर लिंक होगा, समझ रहे हो बात को, कोई भी DNA का पीस इसी जगह पर लिंक होगा, origin of replication ये decide करता है कि तुम कितना एक plasmid 10 copy बनाता है, एक plasmid self replicating होता है plasmid बने अपने आप divide होता है, एक plasmid कितना copy बनाएगा वो इस ORI पे ही dependent होता है, ORI will decide कितना copy बनने वाली है, plasmid की, clear है, okay, now, for many copies of the target DNA, it should be cloned in a vector whose origin support the high copy number, हमेशा अगर आप चाते हैं कि आपका gene का number बहुत ज़्यादा हो, तो आप ऐसे vector के अंदर अपना desired gene जालो, जिसका copy number बहुत ज़्यादा हो, मतलब वो इतना जल्दी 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 डिवाइड करता हो, जिसकी कोई limit नहीं, और यह copy number हम कहां से decide करते हैं, उसके origin of replication से, चीक है, कैसे, भई यह ज़्यादा replication होगा, तो ज़्यादा plasmid बनेंगे, DNA replication होगा, तभी तो नया plasmid बनेगा, so origin of replication is दो side, जहां पर हम DNA replication स्टार्ट करते हैं, नया plasmid बनाते हैं, origin of replication यह decide करता है, कि आपका plasmid कितना जल्दी बनेगा, नया वाला, तो हमेशा जब भी हम plasmid चुने, तो high copy number वाला plasmid चुनना चाहिए, clear है, और इसके लिए आगे बताने से पहले, okay, अब आगे बताने से पहले मैं PBR 322 का structure बताना चाहती हूँ, जो कि बहुत ज़्यादा important है, चीक, इस PBR 322 के अंदर, चीक है, इस PBR 322 के अंदर, तुमने और हैं गया, देखती हूँ, और होंगे structure, okay, now, इस PBR 322 के अंदर बिटा जी, ध्यान से सुनिएगा, आपके पास दो antibiotic resistant site है, ये देखो, इस PBR 322 के अंदर, दो antibiotic resistant site है, बिटा, एक है ये वाली, ओ, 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 ठीक है, देख लो, यहाँ देख लिए, इस PBR 322 के अंदर, दो antibiotic resistant site है, एक तो ये वाली, परपल कलर की जो दिख रही, एक ये वाली, जो ये दिख रही है, ये है, एमपी सिलीन resistant, देखो, प्लाजमिड है, मैंने आपको क्या बोला, कभी-कभी बेक्टीरिया के अंदर, कभी-कभी बेक्टीरिया के अंदर, इस प्लाजमिड के अंदर, कुछ ऐसे resistant gene आ जाते है, जिस पर प्लाजमिड के अंदर, जो है, अपने आप कुछ ऐसे resistant gene डवलप हो जाते हैं, जिसकी वज़ासे, अगर आप उस antibiotic को डालोगे, जिसके खिलाफ resistant gene बना लिया, उसने अब बाड में गया, मेरे उपर डालते रहो, तो प्लाजमिड जो है न, वो बैटीरिया को एंटीबाइटिक से मरने से भी बचाता है, अब कुछ experiment के लिए हम लोगों ने प्लाजमिड निकाला, और उनके अंदर कुछ ऐसी sites डवलप की, जो की एंटीबाइटिक resistant site थी, हमने उस प्लाजमिड में sequence घुसाया अपना, एक है आपका tetracycline resistant site, और एक है आपका ampicillin resistant site, clear, so PBR 322 का structure, PBR 322 का structure, बैटा एक दम मक्षण मलाई की तरह, दूद मलाई की तरह, रोटी शकर की तरह, बिल्कुल clear होना चाहिए, क्योंकि ये आपको आ सकता है, तो एक साइल tetracycline, एक साइल ampicillin, इस plasmid को अगर आपने किसी बैक्टिरिया के अंदर घुसा दिया, तो tetracycline डालते रहो, नहीं मरेगा बैक्टिरिया, ये जो आपके रेजिस्टेंट जीन है, आपको ये पता है, कि हर plasmid के अंदर, जो है, recognition site होती है, किसके लिए, enzyme के लिए, माल लो कि यहाँ पर recognition site है, eco r1 की, clear, यहाँ पर recognition site है, kla1 की, यहाँ पर recognition site है, hind3 की, यह क्या बता रही हो, मैं आप, एक ही plasmid के अंदर, अलग-अलग restriction enzyme काम कर सकते है, मतलब अगर आपने ये वाला restriction enzyme डाला, तो ये वाली site कटेगी, ये वाला restriction enzyme डाला, तो ये वाली site कटेगी, तो आप, जो restriction enzyme डाल रहे है, उसकी site, मतलब वो sequence होना चाहिए, तब ही कट देगा, किसी भी एक character और सुनिये plasmid का, किसी भी एक plasmid में, किसी भी एक enzyme के लिए, एक ही recognition site होनी चाहिए, multiple होंगी, तो आपका plasmid धज्जिया उड़ जाएगी, और आप वो destroy हो जाएगा, clear है, एक ही plasmid में, अलग-अलग enzymes की recognition site हो सकती है, यहां से भी कट सक पर एक ही plasmid में, एक ही enzyme के multiple recognition site नहीं होना चाहिए, तो हर जगह से काट देगा, तो आपके पास तो desire जी नहीं ही है, तो जोडना तो एक ही जगह आपको, clear है, so, अगर आप PBR 322 का आप देख रहे हों, तो tetracycline के पास, दो enzyme की recognition site है, इस बंसल, ठीक है, bamboo और साल का पेड, bamboo sal, ठीक है, bamboo sal, ठीक है, B, balm H1 और sal 1, ठीक है, tetracycline के पास, bamboo और sal के trees है, bamboo H1 और sal H1, clear, ठीक, अब ampicillin के पास, दो recognition site है, PVU और PVST, ठीक, PST, PVU और PST, ठीक, balm sal किसके पास है, tetracycline के पास, PVU, PST किसके पास है, आपके, mpcillin के पास, सब में जो है, 11 लिखा है, कहीं 2 नहीं आया, clear, अब आप ध्यान से, ध्यान, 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 ध्यान से देखिए, PVU के diagonal जाए, ऐसा, ये, ठीक, यहाँ पर अगर आप तो PVU टू दिखेगा, diagonal जाएगा, तो PVU टू दिखेगा, ये भी एक recognition site हो गई, इस enzyme की, ऊपर जाएए, eco, kla, hind, eco, r1 होता है, kla, 1 होता है, हिंड, 3 होता है, तो 3 आपके पास, फिर फेक है, वो है, एक बार देखते है, tetracycline, रट लीजे, मेरे साथ आए, जोर से बोलिए, ज resistant gene है, इन genes के अंदर, दो enzymes को काटने के sequence है, tetracycline के पास, भै बामसल, बाम, H1 और सालवन, फिर, ampicillin के पास, PVU1 और PST1, PVU के diagonal पे है, PVU2, और उपर साइट की वन, eco, kla, hind, बामसल, PVU, PVU2 और आपका PVU1, PST1, clear है, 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 समझ में आगई बात, चली, तो ये clear हो गया आपको, कि आपको ये PBR322 का याद होना चाहिए, बेटा, मैं कुछ नहीं कर पाऊंगी, फिर अगर आपको याद नहीं होगा, ठीके, आओके, PBR322 हमारे बच्चों को clear हो गया, आप, देखो, मेरा DNA, मेरा DNA, प्लाजमिड के अंदर पहुचा, या नहीं पहुचा, ठीक, ये मैं कैसे जानूँगी, इसके लिए, इस प्लाजमिड में कुछ ऐसी जगहे होती हैं, जिसको हम कहते हैं, selectable markers, समझ गए, मेरा desire gene, इस कमभखत, चंडाल, पापी, प्लाजमिड के अंदर पहुचा या नहीं पहुचा, ये मैं कैसे जानूँगी, ये मैं जानूँगी, by the presence of selectable markers, ठीक है, और ये ही selectable marker हैं, आपके antibiotic resistant gene, ये markers हैं, ये आपको बताते हैं, कि आपका transformation हुआ है, या नहीं हुआ है, clear है, तो ये जो selectable marker जो आपके plasmid में हैं, ये क्या करते हैं, ये हमको ये बताते हैं, कि आपके host cell के अंदर recombinant वाला plasmid आया है, या घटिया वाला है, या आया ही नहीं है, बैद दो condition हो सकती हैं, नियान से समझिएगा, क्या बोल रही हूँ मैं, ये है बेटा जी मेरी host cell, ठीक है, बोलो, ये है बेटा जी मेरी host cell, ठीक, और ये है मेरा एक recombinant plasmid, ठीक है, ये है बेटा जी मेरा एक recombinant plasmid, clear, recombinant हो सकता है, ना हुआ हो, ठीक है, तो ये है आपका rp लिख दू, recombinant plasmid, ये इसको मैं nrp लिख दू, non recombinant plasmid, ठीक, जब हमने इसको पहुचाया, तो तीन condition हो सकती है, तीन condition आपके पास हो सकती है, तीन host cell बना लीजिए, तीन host cell बना लीजिए, ध्यान समझे, हो सकता है कि आपके पास लला, मेरे रणने मुनों, ध्यान सुनों, हो सकता है कि आपके पास non recombinant plasmid पहुच गया हूँ, मतलब भया ऐसा है कि recombinant अपन करने गया, पह प्लास्मि पहुच गया, दूसरे के पास कैसा प्लास्मिट पहुच गया, दूसरे के पास recombinant plasmid पहुच गया, recombinant plasmid पहुच गया, और तीसरे के पास कुछ नहीं पहुचा, नहीं पहुचा, clear, ठीक, अब ये दोनों बेटा जी ध्यान से सुनिया, ध्यान से सुनिया, ध्यान से स 2, bacteria 3 एक के पास एक के पास ये पहुंचा एक के पास कुómoई कुछ नहीं पहुंचा, एक के पास ये पहुंचा, clear है यह जो है ध्यान सुझाई है, देखिए ये ज है, यह है MP4 यह यह है ट्रांसफॉर्मेंच, यह बेटा जी क्या आपके पास, इस आ Trans-formant ये है आपका Trans-formant ये भी आपका Trans-formant है Trans-formant ये आपका Non-trans-formant है ये क्या बोल रही हो ma'am हमे कुछ समझ में नहीं आ रहा है बेटा अब आज आप पीछे पूरा थोड़ा से मुझे पीछे जाना पड़ेगा बहुत सारा पढ़ा भी दिया आपको थोड़ा सा पीछे आ जाईए अरे यार बहुत पीछे आना पड़ेगा या ओ कितना सारा पढ़ा दिया शिप्राव आपने देखो तुम्हें अलाएको देखो तो हो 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 याध हो प्लाजमिट को अगर आप रिकॉमिन के लिख़ते हैं अब अगर आपका नन रिकॉमिनेंट वाला भी पहुच गयार चाहे रिकाम्च वाला पहुचा हो चाहे नौन इसे हम क्या कहते हैं, this is called as transformant, चाहे recombinant वाला पहुचाओ, चाहे non-recombinant वाला पहुचाओ, पर ये कैसा transformant है इसके वाला, ये है recombinant transformant, ठीक है, ये कैसा है recombinant transformant, ठीक है, ये है non-recombinant transformant, ये है non-recombinant transformant, और ये non-transformant, इसके पास कुछ नहीं पहुचा है, समझ गए, बोलो हमें कौन सा चाहिए हमें ये वाला चाहिए ठीक तो आपके plasmid में जो selectable markers होते हैं जो selectable markers होते हैं actually antibiotic resistant site है इनके अधार पर मैं transformant से non-transformant को अलग कर सकती हूँ और transformant में भी non-recombinant transformant और recombinant transformant को अलग कर सकती हूँ plasmid गया या नहीं गया इसको भी अलग कर सकती हूँ पर plasmid कौन सा गया recombinant वाला गया non-recombinant वाला गया उसको भी अलग कर सकती हूँ चीक है आगे बढ़ते हैं आईए आगे की procedure समझते हैं अब मैंने आपको क्या बोला कि आपके plasmid में आपके plasmid में जैसे कि PBR 322 ये बह हाट हाट करें पता लगा सकते की transformation हुआ है या नहीं हुआ है तो देखो ध्यान से कि आपके पास chloram fenicol यह रिजिस्टेंट जीन होते नहीं होते हैं सेलेक्टिबल मारकर स्क्लेर है समझ में आ गई बात करते हैं आगे बात करते हैं आगे बात करते हैं जब भी हम याद कि हमेशा आप अपना desire gene कहां गुसाते हो recognition site पर recognition site जहां पर आपका restriction indonuclease काम करेगा अब alien DNA को जो है अपन ने काट दिया अब आपको यह याद रखना है ध्यान सुनो ligation of alien DNA can be carried out a restriction site present on the one of the two antibiotic gene अब यहां से मुझे थोड़ा सा आपको चीज़े समझानी पड़ेगे आजाओ समझा दू क्या I don't know कि इसकी slide क्यों नहीं बनी आजाओ यहां पर समझा देखो समझाती हूँ कैसे slide करते हैं देखो मेरे पास एक desire gene है आजो मैं यहां पर समझा दू क्या यहां पर यहीं पर समझाती हूँ कहां गया मेरा page पेज कहां गया मेरा यह है ठीक आओ मालो कि मैंने एक plasmid लिया ठीक है plasmid कौन सा लिया PBR 322 यहां पर था टेट्रा साइक्लिन रजिस्टेंट जीन ओहो यह मेरे को न थोड़ा सा time चाहिए समझ लोगे तो असानी से समझ में आ जाएगा यह बेटा जी टेट्रा साइक्लिन इसके पास दो एंजाइन की recognition site है एक है बाम बाम ह1 और एक है और एक है सालवन ठीक है और इसके पास दो है पी वी यू वन पी वी यू वन और पी एस्टी वन समझ गए पी एस्टी वन क्लियर यह है आपका वो चिक अब माल लो कि मेरे पास एक रिस्टिक्शन एंजाइम है बाम H1 ठीक पर यह बाम H1 की रिकनीशन साइट कहा है अब मैंने बाम H1 लाई और उसको काट दी बैटा यह काट होगा तो टेट्रासाइक्लिन रिस्टेंट जो जीन हो खतम हो गया अब कहानी सुनो अब जब हमने इसको काट दिया ध्यान से सुने के बैटा जी अब कहानी यह हो गई है कि यहाँ पर आपका यहाँ पर आपका आपना गुषणाने आए थे पर यह जीन का जो सीक्वेंस टेट्रासाइकलिन एंदर ही था तो टेट्रासाइकलिन भी जा गया पूरा कट गया समझे और पीछे है मेरा recognition sequence पर उसको यह नहीं पता कि उसके आगे पीछे वाले जो base pair है सब मिलकर एक gene बना रहे थे जिसका नाम है tetracycline resistant gene उसको क्या ले देने राजू बाजू कोई भी बेस पेर है हम अपना recognition sequence काट दिये जैसे उसने उस अपने recognition sequence को काटा जो टेट्रा साइक्ली रेजिस्टेंट जीन था वह डिस्ट्रॉई हो गया उसके आगे पीछे की चीज रहे भी आई तो क्या फर्क पड़ता है बीच में तो उसने तो उसको चार बेस पेर मालो डिटेट करना था अब उसको वह चार बेस पैर पूरे प्लाजमिड में यही पर दिखे वह चारों बेस पैर का सीक्वेंस था वह up टेटराgrund डिस्टेंट Ginas के सौ डेक्वेस पेर में से एक था वह जाकर चार पे कट Tower दिया अभस भी आपकी यह उसको चार बेस यह हो गया है आपका recombinant plasmid, clear, ध्यान से समझो, अब बेटा जी ध्यान से सुनना, सबसे पहले आप इसको उगाओ ampicillin की plate पे, clear है, इसको सबसे पहले आप उगाओ ampicillin की plate पे, यह plasmid है न, ठीक है, इसको उगाओ आप ampicillin की plate पे, ठीक है, पहले इसको transform करो, सबसे पहले इसको transform करो, अब इसका transformation करो, ध्यान से सुनो, ध्यान से, बहुत ही important topic है, इसले बत अब के पास क्योंत कि प्लासben या तो नौन अब एह तो कुछ नहीं मेуск कट में कटा टमर सैकली निहां पहले में और कि पड़ा होगा तो यह सब आपको सन्मझ में आये गायाई ऑर तो एगर नहीं पड़ा होगा तो कैसे संचाण को तो यूट्यूब पर बराबर लेक्चर पढ़े हुए आप जाकी इंको देख सकते हैं यह हो गया MPC की प्लेट अगर टेट्रासाइक्लिन को काटा है MPC तो MPC में हो कुझा आओ अब बता हो मुझे क्या क्या हो गेंगा देखो इसमें आपकी दौ चीजेंट मेटू का 이pri कि इसमें रिकांबिनेंट प्लाज्मिड नं रिकांबिनेंट क्यों की हो गएगा क्योंकि बेटा जी नॉन हो गएगे क्या के दो चीज़ हो गएगे इसमें रिकॉंबिनेंट प्लास्मीड भी हो गएगा और नॉन रिकॉंबिनेंट प्लास्मीड भी हो गएगा नॉन रिकॉंबिनेंट क्यों गएगा क्योंकि बेटा जी नॉन रिकॉंबिनेंट में भी तो एंपिसलीन है रिजिस्ट चलिए तो इसमें बेटा जी आपको तीन प्रकार की चीज़े दिखेंगी क्या क्या दिखेंगी यह एंपी सिलिन है तो बेटा जिसके पास भी एंपी सिलिन रजिस्टेंट जीन होगा वो सब इसमें ग्रोगा तो नौन रिकॉंबिनेंट जिसके पास पहुचा प्लाजमिड उसके पास भी एंपी सिलिन रजिस्टेंट जीन था हाँ मैम रिकॉंबिनेंट वाले के पास भी एंपी सिलिन रजिस्टेंट जीन था हाँ मैम तो यहां पर आपको दो चीज़े दिखाई देंगी एक दिखाई देगा आपको नौन रिकॉंबिनेंट ट्रांसफॉर्मेंट टी लिख दे रही हो और यहां पर आपको री कॉंबिनेंट ट्रांसफॉर्मेंट भी दिखाई देगा दोनों ग्रोंगे तो मैम आप इसमें री कॉंबिनेंट ट्रांसफॉर्मेंट अलग इसमें क्या नहीं दिखाई देगा इसमें बेटा जी आपको थर्ड वाली नहीं पास तो resistant gene ही नहीं जैसी यह grow होने जाएगी एंपिसिल्रिक उसको माट डालेगा ये दोनों grow हो सकती हैं ये वाली bacterea 1 और bacteria 2 यह दोनों grow हो सकती है क्योंकि इनके पास resistant gene था तो यह दोनों grow हो गई तो हम जब एंपिसलिन में plate किये तो हम क्या अलग कर पाए हम transformant को non-transformant से अलग कर पाए समझ गए non-transformant में ampicillin resistant gene नहीं था इसलिए वो मर गई ampicillin में दोनों के पास transformants में जिनके पास plasmid था चाहे वो desired जीन लिया हुए नियों ampicillin थोड़ी खराब हुआ है ampicillin resistant gene होने के विज़ा से इन दोनों ऑपना जीन गुसा रही थितर सब्क्राइब ऑपना डिजायर जीन गुसा रहीं थी तो tetracycline gene, resistant gene यहाँ पर खराब हो गया था पर non-transformant में अभी भी tetracycline gene खराब नहीं हुआ है तो non-transformant बोल रही हूँ आपका जो non-recombinant transformant है इसमें tetracycline gene है पर recombinant transformant के पास tetracycline gene नहीं है क्योंकि उसी को काट के तो अपना desire gene अपने घुसाय था तो अब यहाँ पर आपका grow हो जाएगा क्या बोलो यहाँ पर आपका non-recombinant transformant grow हो जाएगा क्योंकि इसमें tetracycline gene था उसको tetracycline नहीं मार पाएगा तो non-recombinant transformant इसमें grow हो गया और क्या नहीं grow हो पाया recombinant नहीं grow हो पाया तो हम जो नहीं grow हो पाया उसको select कर लिया तो ये बड़ा खुश हो रहा था वहा हो मैं grow हो गया पर उसको यह नहीं पता था कम बकत तेरी किस्मत की मारी जो grow नहीं हुआ है वही हमको चाहिए था क्लियर है तो MPC में grow करने से हम इन दोनों को इस से अलग कर पाएं ठीक है MPC का रजिस्टेंट जीन दोनों के पास था तो MPC में दोनों सर्वाइब कर गया है फिर हमने टेट्रसाइक्लिन में उसी को रेप्लिका प्लेट बना उसको उपर चिपका दिया दूसरे मेडियम पे त इस तरीके से आप बार बार प्लेटिंग करके ट्रांसफॉर्मेंट को नौन ट्रांसफॉर्मेंट से और रिकॉमिन ट्रांसफॉर्मेंट को नौन रिकॉमिन ट्रांसफॉर्मेंट से अलग कर सकते हैं यह इसमें आपको करना क्या है कि बहुत ज्यादा क्या करना पढ़ता ह प्लेटिंग करना पड़ता है तो कुछ नहीं को काट कर हम क्या है अपना डिजायर जीन गुषा देते हैं अगर वह कट गया है और उस पर अपना डिजायर जीन इंसर्ट हो गया है तब वह उस एंटीबाइटिंग मीडियम में बिल्कुल भी ग्रोग नहीं होगा क्योंकि उस के रिजिस्टेंट जीन कोई काट के तो अगर नहीं ग्रोग हुआ मतलब टांसफोर्मेशन रिकॉम्बिनेशन हो चुका है अगर गुरो हो गया मतलब रिकॉम्बिनेशन नहीं हुआ है चली आगे बढ़ते हैं नेक्स्टेस क्लोनिंग साइट यह वाला मैं आपको बताती हुआ विच इस दा इंसर्शनल इनक्टिवेशन हम चाप्टर के आखरी में आ रहे हैं बिल्कुल ध्यान से सुनना अब मैं आपको बताती हूं इनसर्शनल अक्टिवेशन इस प्रशीजर में आपको पहले क्या करना पड़ा ट्रांसफोर्मेंट नॉन को अलग करने के इंट प्रैंसफॉर मेंट से न को ठीक है जैसे कि आप का जो रिकॉंडेट ट्या न होता है वह सिक्वेंस द्यान सुनना यहां पर देखो यहां पर दिया होगा कैसे हम चलो कोई बात नहीं आ जाओ देखते नहीं इसके लिए मुझे एक पेच चाहिए इंसर्षनल इनाक्टिवेशन बता रही हुँ मैं इनसर्षनल इनाक्टिवेशन माल लिजयुआ माली एक बेक्टीरिया है ठीक है इस बेक्टीरिया के पास ये एक वेक्टर है और इसके पास एक साइट है ये एक साइट है ठीक है ये साइट जो है ये है बीटा गेलेक्टोसाइडेस के लिए बीटा ये जो साइट है इस फॉर दा बीटा गेलेक्टोसाइडेस धड़ा धड समझते हैं बीटा गेलेक्टोसाइडेस जो होता है यह बेसिकली करता क्या है करता क्या है यह बेसिकली x-gal को breakdown करता है और इससे color produce करता है color clear दोसमच में आगई बात अब हुआ ये कि अगर माल लो अगर माल लो अगर माल लो इस बीटा गेलेक्टोसाइडेस की साइट को काट कर अगर आपने अपना डिजायर जीन घुसा दिया तो कभी X-Gal लो कि इसमें दो बैक्टिरिया बना लो बैक्टिरिय बना लो ठीक है यह एक आपका प्लाजमेट यह प्लाजमेट है और यह दूसरा प्लाजमेट है इस वाले प्लास्मिन में बीटा गएलेक्टोसाइडेस है और इस वाले में और इस वाले में आपका आपका desire gene गुस गया है desire gene किसके यह जगाह पे घुसा हुआ है बीटा गलेक्टोसाइडेस के चिप अब इसमें हमने बाहर से एक ex gal नाम सब्स्टेंश टाले यह इसमें भी डाला ठीक है यह जैसे एक-सगेल शकाच डाला यह बचलोल का प्रीले को तोड़ का तकलर क्या प्रड़्यूस किया क्लर ठीका कॉन सा कलर new color blue color clear शोब हमें EKP tri plate की बात करते हैं पेटरी प्लेट की बात कर रहें clear तो बेट बेटा-बेदा-बेटा-बेचा-बेचा-बेचा-बेचा-बेचा- white colony, white colony हमें यह बताती है कि यह recombinant transformant है, ध्यान समझना, यह recombinant transformant है, recombinant transformant का मतलब लल्ला मेरे बच्चो, मीरे आंकों के तारो, और चांड सितारों मतलब यह है कि इसमें बीटा गेलेक्टोसाइड़ेज को तुमने काटा और उस जगह पे अपना डिजायर जीन गुशा दिया जैसे अपना इसमें बीटा गेलेक्टोसाइड़ेज जिन्दा ठाउ घ्रोमोजेनिक सबस्टेंस बना जिससे कॉलोनी कर फूल तो जो कॉलर नी कलर वाली है वह यह हैं कि वहां पर इस जगह पर नहीं पर नहीं कर नहीं पढ़ रही है यहां पर एक ही प्लेट के अधार पर जो कलर वाली नहीं है वही रिकॉंबिनेंट है क्योंकि एंजाइम की जगह पर जो की कलर पर ड्यूस कर रहा था उसकी जगह पर डिजायर जिन गुसा दिया आपने तो इसे कहते हैं इनसर्शनल इनक्टिवेशन यह हो गई आपकी कहानी नो कलर वाइट कॉलोनी इसका मतलब आपका प्लास्मिड इंसर्ट हो गया है और ब्ल लिए हम बैक्री इस्थमाल करते हैं प्लास्मिड जिसका नाम है टीप्लास्मिड ठीक है ओके बॉल यह अब आपका एक प्लांत होता है तीक है मतलब टीउम्र प्रेड्यूस करता है ठीक है मतलब ट्यूमरbury पडिउस करता है यह जो बैक्रीध का नाम है बॉट जहोलोजिकल नहीं में त्यु मीफेशिटाइंश इसके इसका छो प्लाजमीट होता है इसे कहता है टीाइब इसका प्लासमेट है प्लाजमेट टीक इसमें एक जीन होता है जिसको कहते है टी आई जीन क्या कहते है टी आई जीन यह जो टी आई जीन होता है लला मेरे बच्चो यह होता है टीमर इंडूसिंग जीन कैसा होता है बच्चो टीमर इंडूसिंग जीन यह क्या करता है ठीक यह tumor inducing gene जो होता है यह tumor बनाने का काम करता है और इसके पास भयांकर self replication का power होता है तो हमने इस TI gene को क्या किया cut अगर cut कर दिया तो यह tumor तो cause नहीं कर सकता tumor cause नहीं कर सकता पर अभी भी इसके पास self replication का बहुत ज़्यादा power है जब इसको cut कर देते हैं तो यह कहलाता disarmed plasmid मतलब तुमने इसके वो सारी चीज़े काट दी जिससे infection हो रहा था वहीं पर अपने अपना desire gene गुसा दिया आप डाल दो इसको plant के अंदर डाल दो इसको plant के अंदर तो plant में हम TI plasmids के through अपना genetic material भेल सकते ऐसे ही animals में हम retro viruses के through retro viruses हमेशा जब भी आप कोई vector इस्तुमाल कर रहे हैं तो उसे disarmed करना बहुत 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 ज़रूरी है जब भी हम किसी भी vector के through अपना क्या भेज रहे हैं genetic material आपके host cell में भेज रहे हैं you should know बेटा जी लल्ला जी ननो जी मुनो जी कि उसे disarmed कर देना नहीं तो पता चला host cell को infection कर दे वहीं मर गई disarmed का मतलब वो सारी चीज़े हटा दो जो क्यों खतरनाक होती हैं फिर उसमें अपना दाल दो तो एडिनो वाइरस पैपिलोमो वाइरस यह सब cloning vector होते हैं animal cell के लिए तो सबसे पहले disarmed करना है फिर उसके बाद उसे use करना है transfer करने के लिए clear है चलो done हो गया so it delivered the piece of DNA known as transfer DNA into the ti plasma which transformed the normal cell into the pathogen तो इसके पास एक gene होता है ti gene जिसकी वज़ा से normal cell जो होती है वो पूरा infectious cell में convert हो जाती clear है आगे बात करें यह भी बता दिया मैंने आपको कैसे clear करेंगे सब बता दिया clear है now now मालो आपके पास vector नहीं है तो रोएंगे नहीं तो हम direct transfer भी कर सकते हैं gene का पर वो generally हम लोग करते नहीं है so we can use the direct method चीक है सबसे पहले आपको करना क्या पड़ेगा सबसे पहले अपनी cell को competent बनाओ चीक है देखो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहती हूँ कौन-कौन से दिये गए है chemical method दिया फिर physical method दिया है तो आप यह याद रखो कि अगर आपके पास vector नहीं है chemical method का मतलब है सेल को इतना कंजोर बना दीज़े कि उस पर छेद हो जाए اور DNA अपने अप अंदर घुस जाए clear है सेल को आप इतना कंजोर बना दीजिए कि उस पर सेल पर छेद हो जाए और DNA अपने आप अंदर खुस जाए clear है तो सबसे पहले क्या करना है पोर्स जन्रेट हो जाएंगे और डिन अंदर चला जाएगा फिजिकल मेथड में आप ये जन्रली देखो देयां से ये जन्रली हम लोग क्या करते हैं ये जन्रली हम लोग एनिमल सेल के लिए करते हैं देखो यहां पर लिखा हुआ है जन्रली हम लोग करते हैं अब प्लांट जो होता है ये जन्रली हम लोग किसके लिए करते हैं ये हम लोग करते हैं एक चोटा सा नीडिल जो होता है बहुत ही माइक्रो पिपट के थूँअ आप सेल के अंदर अपना डियने गुसा सकते हो जीन गन मेतट में क्या होता है जिसको हम बाइवलिस्टिक गन भी कहते है जीन गन मेतट में ये होता है कि आपके पास तंट्गस्टन ये गोल्ड पार्टिकल होते हैं उसके उपर से सेल के दर भेज देते हैं सो देखो सेल्स और बंबार्ड विद हाई विलोसिटी माइको पार्टिकल ऑफ गोल्ड और टंग्स्टन कोटेड डियने पार्टिकल यही बता है मैंने शुपरा मैं को सब याद है कि क्या बोलना है उनको तो यह मत संजोगी है बिना देखे कैसे और उनको सब याद है बिटा तुम्हें मैं जल्दी जल्दी समझाने कोशिश कर रही हूं तो अनिमल सेल में आप कैसे बेज सकते हो डारेक्ट बाइदा माइक्रो इंजेक्शन मेथड और प्लांट में जीन गन टंग्स्टन की ऊपर गोल्ड के ऊपर डियने रैप करो और सबसे पहले आपको क्या है वो देखते हैं सबसे पहले आपको तोड़ना है सबसे पहले आको क्या करना हे सेल को तोड़ना है बेक्टीरिया सेल को तोड़ना है तो लाइंसोजाय अमस्तेमाल करो फंग प्लांट की से स्यलज अगर आपको डिनसी स्थ害 निकालना है तो सैल को तोड़ते हो जब आप सेल को तोड़ते हो तो सिर्व डिने बाहर निया प्रोटीन आता है और ने आता है कितनी सारी डेब्री जाती गंदगी आती है तो हमें प्यूर फॉर्म अप्डिने चाहिए तो अब उसे आपको क्या करना पड़ेगा उस से में आपको डालना पड़ अब आपके पास DNA बचा क्या करना है DNA ठीक है अब उसके बाद डालो चड़ी मुझे यारी तेरी ऐसी देशी दारू मेरी अब उसके बाद डालो चिल्ड एथनॉल चिल्ड एथनॉल जब आप उसके उपर चिल्ड एथनॉल डलो जी नन्नो जी मुन्नो जी डालोगे तो आपक और फिर भाई ख। लेल्हाम एक निकला रही करों से कर चलता है त्रियर हो गई इतनी बाथ चलो अब एक DNA को एक plasmid में लेषन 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 बहुत-बहुत-बहुत-बहुत important है, यह important चीज जो है, यह लिखी हुई है, आप slides देख लेना, screenshot ले लेना, यह technique Carey Mullis ने 1985 में discover की, यह technique Carey Mullis ने 1985 में discover की और उनको Nobel Prize भी विला in the chemistry 1993, PCR में होता क्या है समझिये, सबसे पहले हमको PCR में चाहिए क्या DNA जिसकी copy बनानी है, 10-18 नुकलोटाइट के बेस होते हैं और डिने के कॉम्प्लिमेंटरी 5-10 पर जुड़ते हैं फिर उसके बाद एंजाइम से यह टैक पॉलीमेरेज आए समझते हैं कि यह प्रॉसेस होगा कैसे कभी भी डिने की मुल्टिपल कॉपी बनाने के लिए सबसे पहले बेटा जी नन् 24 degree centigrade for 15 seconds तो आपका डिने खुल जाएगा खुल रहे डिने खुल रहे गया आपका डिने ठीक है अब यह खाली डिने देया टेंपलेट अब इनके ही कॉम्प्लिमेंटरी आपको डिने बनाना है ट्रियर है उसके बाद हमेशा यार रखिए हमेशा यार रखिए कि एनिलिंग थी ऊती है 5-2-3-3 अटी ही शुरू होगी आई होप यहां पर भी और लिखा होगा जैनिलन अब यहाड रखो अब उसके बाद करू लिसन वह प्राइमर यहां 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 जुड़ का मझब यहां धको यह बते को यहां त्प्राइमर जुड़े आप यह प्राइमर जुड यह है आपका तो यह है आपका तो यह याद रखेगा तो हमेशा याद रखिए कि सबसे बहले टेंपरेचर कम होगा प्राइमर आके जुड़ा और यह प्राइमर जुड़ गया है अब अब थर्ड स्टेप इस एक्सेंशन पहला प्राइमर फाइमर फाइश फ्री डाइश एंड अपना वह बनाएगा ठीक है खोल कर आपने डिन गो क्या किया टेंप्लेट बना दिया अब इसी के सीक्वेंज इसी के कॉम्प्लीमेंटरी दूसरा जो है स्ट्रेंड बनेगा पर कौन सा 5-2 थर्ट तो प्राइमर हमेशा 3-2 डाइश एंड की और भागता है 5-2 ये लिसन वे अब सके बाद प्राइमर जुडा हुआ है जब आप जिस DNA को आप चाहतें multiple copies बने तो उसमें पहले DNA आड़ करो फिर primer आड़ करो एंजाइम आड़ करो और कुछ DNTPs DNTPs मतलब adenosine, adenine, guanine, thymine, cytosine यह सब add करो और यह primer जो है यह primer जुड़ गया है पर primer आगे नहीं बढ़ सकता है जब तक उसमें तुमें एक enzyme नहीं जोड़ोगे polymerase polymerase जुड़ा polymerase ने आसपास के NTPs को पकड़े ठीक है thymidine, cytidine, guanidine यह सब को पकड़ा और एक एक करके जोड़ता गया जोड़ता गया base pair जुड़ते गया और strand आगे बढ़ता गया clear है समझ में आगई बात यही step look at this यह polymerase आया जान से देखते जाना ठीक है denaturation हुआ polymerase आया हमारे पास है क्या क्या polymerase primers nucleotides ठीक है nucleotides के idine, guanid, thymine और cytosine जो DNA बनाते है ठीक अब primer जुड़ा फिर कौन जुड़ेगा देखो select में polymerase जुड़ा polymerase जुड़ गया primer के साथ देखो देखो अब यही polymerase base pair nucleotides पकड़ता जाएगा और आगे आगे add करता जाएगा clear है समझ में आ गई बात बस आपकी multiple copies of DNA बन गही है माम अगर हम PCR से ही multiple copies बना रहे थे तो हमें क्लोनिंग करने की क्या ज़रूरत होती है आप अल्टिमेटली माम आप जीन की जीन का भी तो नंबर बढ़ा ही रही थी क्लोनिंग से तो आप PCR से क्यों नहीं बढ़ा ली PCR में एक समय के बाद धंके gene copies नहीं बनते इसलिए क्लोनिंग इस बेस्ट मेथ तू पर तू मेक्ट कॉपी जी चीए पर डियाने आगया है फिर कुछ नहीं यह दियान आ है आपका और यह वाला डियान आ इस वाल इन्सर्ट हो गया स्टिकी एंड्य। यहां सब्स्मीट को अपने क्या तो हमेशा पर यह कटे का इसा जब आपका रेस्टिक्शन एंड्रेज जो इसके लिए उसके लिए इसके लिए अभी ऐसे एंड रेट रहा यह वा आप इनक्टिवेशन ठीक है यह सब बता दिया कि आप किस तरीके से जानेंगे कि आपका कहानी वाली मतलब रिकॉम्बिनेंट नहीं हुआ है वाइट वाली मतलब रिकॉम्बिनेशन हो गया है यह मैंने आपको पहले बता दिया इसमेंगे टेंचन है अब बेटा ऐसा है कहानी कि आपके पास आपने रिकॉम्बिनेंट क्या कर लिया है प्लाजमिट बना लिया है इस का नंबर हमको बहुत जाधा commercial लेवल पे चाहिए तो क्या करें बेटा ठीक उस जीन से जो protein बन रहे हैं उसको हमें commercial लेवल पे ले जाना है तो क्या करें माम तो भाईया उसको भड़े लेवल पे ले जाओ ना ठीक है अब हमको जब यह protein कोई बना रहा है तो इसे हम रिकॉंबिनेंट प्रोटीन के तर्यकोंडेंट्र प्रोटीन समझ में आ है न वह फ्लासमेट जिसके अंदर हमने वह घुसा रखा जोका पाथ ही नहींटब उससे जो भी प्रोटीन बनेगा लला मेरे बच्चों मेरी संतानो वह है रिकॉंबिनें बहुत ही प्यारा स्मूध चाप्टर चल रहा है वन शॉट इस वेरी उसके बाद पर इस प्रोटीन को माल लो देखो खत्म ओने वाला चैप्टर दियान से देखो ये है आपका प्लाजमिट ये है आपका डिजायर जीन ये है आपका प्लाजमिन हम् हम चाहते हैं शिपरा मैम कि आप तो इसकी या तो जीन की मल्टिपल कॉपी बना दो बना दें कोई टेंशन नहीं यहीं जीन जो प्रोटीन बना रहा है इसको लार्ज स्केल में प्रड्यूस करवा दो दो आपके जिनिटिक इंजिनर के दो चीज़े होती है या तो यह जीन ब अपको कल्चर करके देखना है है कल्चर किसा होता है यह спорт क्यों की चीज़े या तो बैटिकले में उगा के देखो love क Schön 않아 करने के लिए हम दो प्रकार की चीज़े यूस कर सकते या तो हम कोस्व है को रख और होस्छा घिसिक अंदर प्लाज्मिट पढ़ा हुआ आप empres Um मुझा झालता हुआ इक विश्ञे सरी त्हट अब मिलाह licence में में आप पास एक वैसल है जिसमें कंटीनेंसली यहां से फ्रेश मीडियल का इंलेट होता जा रहा है ठीक है हम लोग यही वारण जैदातरी यूज करते है यहां से हमेशा फ्रेश मीडियम का इनलेट होता जा रहा है और यहां से बक्वास मीडियम बक्वास बक्वास मीडियम का आउटलेट होता जा रहा है ठीक है ठीक जिसकी वज़ए से बैक्टिरिया जो है वो मल्टिप्लाई करे जा रहे करे जा रहे करे जा रहे करे जा रहे कभी मरेंगे ही नहीं क्योंकि आप उ रहे हैं किसकी बैच कल्चर की तो आपने एक बर कल्चर जाल दिया आपने बार न्यूट्रियंट डाल दिया जब न्यूट्रियंट की कमी होगी तब नीचे क्यों ड्रॉप किया मुझे समझ में रहा है इसको अच्छे सबनाती देखो यह कुछ ऐसा बनेगा ऐसा ग्रोथ होत होती जाएगे होते जाएगे क्योंकि इस तरीके से आप प्लान करते हैं कि आपको कौन से कल्चर में नॉर्मली यूज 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 कंटिनेस कल्चर ठीक है समझ में आ गई बात लाज स्केल के लिए हम यह करते हैं हमेशा फ्रेश मीडियम आड करते हैं और दूसरे इडियम निकालोगे प्रोटीन बंदा जाएगा तो उसे भी निकालते जाओगे क्लियर है आईए अब आपका प्रोटीन अब करते हो तो आपको यूज करना पड़ता है बायो रियाक्टर क्या होते हैं यह लार्ज वैसल होते हैं जिसमें पी-एज टेंप्रेचर कंडिशन सब मेंटेन होती है और इसमें खूब सारे अमाउंट पे आप अपने जीन्स अपने प्रोटीन बना सकते हैं बायो रियक्टर दो प्रकार की होते हैं जो जनरली हम लोग यूज करते हैं एक होता है स्पार्ज टैंक एक होता है स्टिल टैंक जो होता है यह सबसे कॉमन टाइ बखवास मीडियम आता रहेगा स्टराइल एयर उसमें जाती रहेगी ताकि एरियेशन अच्छे से होता रहे इंपेलर्स के माध्यम से आपका कल्चर घूमता रहेगा ताकि मिक्सिंग होती रहे एरेशन होता रहे और आपके कल्चर में प्रोटीन बनता जाएगा तो दो टार जब उसमें ऐसा एसा बन रहे इसमें एहर ट्राप हो जाती है जिसकी वाजाए से इनको अच्छा और अच्छे से काम कर सके तो यह जो वंतीने इसमें एएऔर गास क서 बनेगे तो यहहां आपका चीजिन हो रहाए, उसमें बढ़ी हाँ, क्लीर est entendeu रहा हुट हुटा है की कीज ठीज होटे है जो impeller वाला है जो stirred tank है उसका base हमेशा curved रहेगा curved क्यों होता है ताकि उसमें proper mixing हो सके और पूरे bio reactor में oxygen अच्छे से मिल सके stirred tank में क्या होता है एक proper pH control system होता है foam control system होता है और foam control system होता है mixing के दौराण foam generate नहीं हो ठीक है और उसके बाद जो system होता properly sterilized होता है ठीक है और हमेशा culture में periodically withdrawal होता है कि बहाते जाओ निकालते जाओ निकालते जाओ ठीक है समझ में आ गई बात इसके component क्या है इसमें एक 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 oxygen delivery system होता फोम control फोम नहीं होना चाहिए नहीं तो बस्ट होने chances होते temperature control system होता है इसमें और sampling के ports to the culture periodically ठीक है तो यहां पर culture जो है यहां से medium को आप inlet करते रहेंगे और यहां से outlet करते रहेंगे तो यहां से waste medium बाहर भी जाता रहेंगे और साथ जो भी अपने protein यह जीन बना है वो भी बाहर जाते रहेंगे clear है इतनी बात done हो गया stir जो होता है stir यह हो गया आपका stir tank में होता है इसमें stir जोता आप जो impeller के माध्यम से पूरे बायो रियाक्टर में oxygen अच्छे से mix होती रहती है स्पाज्ड में कैसा होता है जिसे बुल-बुले छोड़ रहें आप ठीक है बुल-बुले ठीक है यहां से आप effluent medium देते जाओ medium देते जाओ उधर से निकालते जाओ ठीक है तो बुल-बुले छोड़ते जाएंगे और जो waves बनेंगे उसमें oxygen इंट्रेंड मेंट हो जाएगा और अच्छे सा oxygen मिलती रहेगी तो इस अच्छा एयर जो भी आप दे रहे हो वह हमेशा कैसी होनी चाहिए बेटा स्टेराइल होनी चाहिए नहीं तो जो आप इतना लाज स्केल प्रोडक्शन कर रहे हो चीजों का प्रोटीन का वह सब खराब हो जाएगा तो जो भी आप एर दे रहे हो जो भी आप ऑप ऑक्रोटीन बना के रखा पर ऐसी थोड़ी भेज देंगे ठीक है तो उसके लिए अब हम लोग करतें डाउं स्ट्रीम प्रोससिंग क्या करत से हम लोग इसकी downstream processing बनाने का process होता है upstream processing यह होती downstream processing downstream processing का मतलब क्या होता है जो product आपने बनाया उसको reactor से बाहर निकालो फिर उसके बाद उस product को purify करो उसके बाद उसमें अच्छे से preservative मिला और उसके बाद उसकी quality control करो और final product को pack करके भीज़ दो मतलब बायो रेक्टर से निकाल कर आपके market तक की कहानी जो है वो होती है आपकी क्या नाम है आपकी downstream processing बायो रेक्टर तक की कहानी क्या होती upstream processing और बायो रेक्टर तक की कहानी biological processing भी कहलाती है ठीक है बच्चो डन हुआ है यह chapter one shot we have done we have done इतने कम समय पर आपने बायो टेक्टर में कुछ important नहीं है का मतलब सब कुछ important है इस chapter में नहीं बता सकती कि क्या आईगा क्योंकि इस chapter में सब कुछ important है आप उसमें medium डालते दो तरीक से बाच और continuous हम कौन सा यूज कर रहे हैं इसमें continuous culture क्लियर है बाच कल्चर जनरली यूज नहीं करते हैं कम करते हैं ठीक है अब oxygen की delivery के लिए दो impeller है proper mixing यहाँ पर जो है sparger है spar stand में उसके बाद downstream process करो pack करो और भीज दो तो इस पूरे chapter का objective आपने क्या समझा लला मेरे बच्चों इस पूरे चाप्टर का objective यह समझा कि हमको किसी भी तरीके से अपने desire gene का number या उसके द्वारा बनने वाले proteins का quantity बढ़ाना है पहले हमें desire gene का number बनाने के लिए पूरी engineering की और फिर उसे large scale production के लिए कहानी के लिए इस process में हमने बना लिए हैं बहुत सारे gene और बहुत सारे DNA तो हमेशा आप अगर यह बाय टेक्नोलजी कितना सो पहले आपकी कहानी तब change होगी जब आप अपने comfort zone से बाहर होगे मैं आज 12 बज रहा है और मैं one shot बना रही हूँ तो इसका मतलब है कि मैं comfort zone से बाहर हूँ पर मैं तुम्हाले कुछ भी कर सकती हूँ यह मेरा मेरा successful rate होता है success rate है तुम्हारा success rate तब होगा जब तुम दिन नहीं देखोगे रात नहीं देखोगे और सीधा पढ़ते जाओगे पढ़ते जाओगे पढ़ते जाओगे मिलती हूँ किसी amazing most important question series या one shot में वह आपको पता चल जाएगा कौन सा है इंतजार करना शिप्रामाम है पूरे biology के शिकर तक पहुचाएगी डॉक्टर बनाएगी इंतजार करना मेरा see you in the next amazing session मेरे प्यारे बच्चों तब तक thank you so much and bye bye